Hey everyone, this is Shweta, welcome to UPSC वाला। तो वापस आ गए हम आपके लिए एक नया सेशन लेके, और जैसा कि आप सभी को पता है कि हम कर रहे हैं हमारे RS Sharma की सीरीज। तो बेसिकली इस बुक का ये थर्ड चैप्टर है। ऑलरेडी हम हमारे दो चैप्टर्स को डिस्कस कर चुके थे, जहां चैप्टर नंबर वन में हमने जाना था ancient history का इंपॉर्टेंस, यानी क्यों पढ़ना जरूरी है प्राचीन भारत का इतिहास। सेकेंड चैप्टर में हमने डिस्कस किया था हिस्टोरियंस के बारे में, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ताकि आपको पता लग सके कि हमारा इतिहास का इतिहास जो है उसे लिखने में किन किन इतिहासकारों की भूमिका थी, कौन कौन से जो विचारधारा है उसका प्रभाव हमारे इतिहास को लिखने पे दिखाई देता है। उन तीनों के बारे में हमने ऑलरेडी डिस्कस किया था। आज हमारा थर्ड चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये भी, क्योंकि अब हम जानेंगे कि हमें हमारे प्राचीन इतिहास के बारे में एक्चुअली जानकारी मिली कैसे। कभी आपने सोचा है कि हमने इतिहास के बारे में, जो प्राचीन इतिहास था उसके बारे में कैसे जानकारी इकट्ठा की, और जो आज मैं आपको चैप्टर्स आगे पढ़ाने वाली हूँ तो बेसिकली वो चैप्टर्स हम कैसे पढ़ा पा रहे हैं, हमें कैसे पता लग रहा है स्टोन एज के बारे में, इंडस वैली सिविलाइजेशन, वैदिक एज हो गया, महाजनपद एरा हो गया, बुद्धिज्म, जैनिज्म का टाइम पीरियड, मौर्यन काल, पोस्ट मौर्यन, गुप्तास का एरा, पोस्ट गुप्ता, संगम एज, एक्चुअली ये सारी की सारी जो हिस्ट्री है ancient history, इसको आपने कैसे जाना, इतिहासकारों को कैसे इसके बारे में पता लगा। अगर आज के कंटेक्स्ट में बात करूं तो आज आपके पास में इतने सारे अलग अलग प्लेटफॉर्म्स हैं जिसके थ्रू आप अपने जो भी आपका इतिहास बनने वाला आप उसको सुरक्षित रख सकते हैं हार्ड कॉपी के रूप में, सॉफ्ट कॉपी के रूप में। लेकिन क्या जब आदि मानव थे हम, उन आदि मानव को जिनको लिखना नहीं आता था, पढ़ना नहीं आता था, जिनकी कोई लिपि नहीं थी, तो उनके बारे में हमें आज कैसे पता है? तो बेसिकली ये चैप्टर इसी पर पूरा इसी के आसपास घूमने वाला है, जहां पर हम जानने वाले हैं स्रोतों के प्रकार और इतिहास का निर्माण, यानी वो कौन कौन से ऐसे सोर्सेस थे जिसका हमने यूज किया हमारे पूरे ancient history को लिखने में, कौन से ऐसे सोर्सेस थे जिसकी वजह से हमें आदि मानव और उनके बाद के पूरे काल के बारे में पता लगा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे आज के सेशन को, और I hope आपको अभी तक की सभी क्लासेस समझ में आ गई होंगी। फिर भी कोई डाउट है तो प्लीज आप लोग कॉमेंट सेक्शन में बता सकते हैं ताकि हम उसको नेक्स्ट नेक्स्ट जो भी हमारे सेशन होंगे वहां पर आपके डाउट्स ले सकें। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर थोड़ा सा पहले बेसिक्स जानते हैं, फिर वन बाय वन हम आगे बढ़ेंगे। देखो, जब भी हमें पूछा जाएगा कि भाई हमें इतिहास के बारे में कैसे पता लगा, तो इतिहास के बारे में जानकारी के लिए बेसिकली हमें दो स्रोत दिखाई देते हैं। दो ही ऐसे सोर्सेज हैं जिसके बारे में हमें इतिहास इतिहास बता इतिहास के बारे में जिससे पता लगता है। या फिर एक हम सिंपल एग्जांपल लें, फॉर एग्जांपल अगर आप किसी एक रूम में जाओ, किसी कोई रहता हो वहां पे और उस घर में या उस कमरे में जाओ, तो आप कैसे प्रिडिक्ट करोगे कि यहाँ का जो लोग है या जो भी यहाँ पर रहता है उसका लाइफस्टाइल कैसा होगा, वो पर्सन क्या होगा, उसकी एज क्या होगी, मेल है फीमेल है, कैसे गेस करोगे? तो एक तो भाई कुछ ऐसा मिल जाए लिखा हुआ पढ़ा हुआ कोई कैमरा या कुछ ऐसी चीज जिसमें सारी चीजें पता लग रही हो। दूसरा, आप ऑब्जर्व करोगे ऑब्जर्वेशन पावर से कि भाई यहाँ पे कौन कौन सी ऐसी चीजें हैं, लड़कियों के कपड़े हैं कि लड़कों के कपड़े हैं, एज ग्रुप का आप कैसे कि वहां पे टॉयज रखे हैं कि बुक्स रखे, आप समझ पा रहे हो। तो दो तरीके हैं किसी भी आ, आ, किसी भी जगह, किसी भी स्थान या वहां पे रहने वाले लोगों के बारे में जानकारी इकट्ठा करने के। पहला तरीका जिसे आप बोलते हैं क्या, पुरातात्विक साक्ष्य या फिर इसे आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस कहा जाता है। आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस कौन कौन से होते हैं? बेसिकली ऐसे सभी साक्ष्य जिसे आप देख सकते हैं, है ना, जो भी आपके अवशेष रह गए हैं उसको हम आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस कहते हैं। और ये भूमि के नीचे दबे हुए मिलते हैं, जब आप खुदाई करते हैं, एक्सकेवेशन करते हैं, तब हमें इसके प्रमाण मिलते हैं। फॉर एग्जाम्पल, प्राचीन इतिहास के बहुत सारे हमें आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस मिलते हैं। जब लोग लिखना पढ़ना नहीं जानते थे तब के हमें आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस मिले हैं। और हमारे इतिहासकारों ने केवल उन पुरातात्विक साक्ष्यों को आधार मानते हुए उनके उस समय के बारे में, उनकी अर्थव्यवस्था, उनकी धार्मिक व्यवस्था, उनका सामाजिक व्यवस्था, उनकी राजनीतिक व्यवस्था, उनका प्रशासन, सबके बारे में इतिहास में लिख डाला है। ऐसे बहुत सारे हमें आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस मिलते हैं। जैसे हम बात करें, कुछ हमें मूर्तियां मिलती हैं, कॉइन्स मिलते हैं, मंदिर मिलते हैं, औजार मिलते हैं, हथियार मिलते हैं, इंस्क्रिप्शन, अभिलेख मिलते हैं। तो ऐसे बहुत सारे पुरातात्विक साक्ष्य जिनका प्रयोग किया है हमने इतिहास के निर्माण में। ओके, लेकिन हम धीरे धीरे डेवलप होते गए और विकास का एक वो चरण आया जो हम लिखना पढ़ना जान चुके थे, और वो जो लिखने वाली जो चीजें हैं, जो साहित्यिक साक्ष्य हैं, जो बचे रह गए हैं, अब इतिहास का वो काल जिसके बारे में हमें साहित्यिक साक्ष्यों से भी प्रमाण मिलता है और हमने उन साहित्यिक साक्ष्यों का प्रयोग करके, उन लिटरेरी सोर्सेज का प्रयोग करके जाना है कि यहाँ के लोगों की सामाजिक व्यवस्था, अर्थव्यवस्था, राजनीतिक व्यवस्था, धार्मिक व्यवस्था एक्चुअली क्या थी। ओके, तो बेसिकली पूरा जो Ancient History है आपको उसकी जानकारी के लिए इन दो सोर्सेज पर रिलाई करना पड़ता है। एक जिसे आप बोलते हैं आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस, दूसरा जिसे आप बोलते हैं लिटरेरी सोर्सेज। ओके, जो भी उस समय का लिखा हुआ हमें आ, जो भी हमें लिखी हुई साक्ष्य मिलते हैं, हम उन लिखित साक्ष्यों का प्रयोग करके इतिहास को लिखते हैं। ठीक है, अब देखो आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस तो अपने आप में एक बहुत बड़ा प्रमाण है, लेकिन ये जो लिखित साक्ष्य है, जब भी इतिहासकार इसका प्रयोग करते हैं थोड़ा अलर्ट रहते हैं, क्योंकि ये लिखित साक्ष्य किस विचारधारा के व्यक्ति ने लिखा है, जिसने लिखा है उसका वहां से क्या संबंध है, इन सारी चीजों पर भी डिपेंड करता है इस लिखित साक्ष्य में लिखी जाने वाली बातें। ओके, तो जब भी इतिहासकार इसका प्रयोग करते हैं थोड़ा सा न्यूट्रल होके पैरेलल चीजों को ऑब्जर्व करते हुए और कोशिश करती है कि इसको अपने आप में प्रमाणित करने के लिए कोई ना कोई पुरातात्विक साक्ष्य मिल जाए जिससे हम इसका कंपैरिजन करते हुए इसको सही प्रमाणित कर सके और मान सके कि हाँ ये जो भी लिखा अपने आप में करेक्ट है। ओके, तो बहुत ज्यादा हमें डेप्थ में नहीं जाना है, बस इतना ध्यान रखना है कि प्राचीन इतिहास के बारे में हमने इन दो तरीकों से जानकारी इकट्ठी की है। ओके, अब इसी पर आधार, इसी को आधार मानते हुए हमने हमारे पूरे Ancient History को, जो पूरा Ancient History जब भी मैं बोलूंगी तो आप क्या मानकर चलोगे, कुछ आ, कहीं कहीं पे आपको मिल जाएगा 20 लाख ईसा पूर्व, कहीं मिल जाएगा 5 लाख ईसा पूर्व, कहीं मिल जाएगा 2 लाख ईसा पूर्व। तो जब से भी हमारे इतिहास की शुरुआत हुई है आदि मानव काल से लेके, तब से लेके सेवंथ सेंचुरी एडी, ओके, यानी कि अगर आप मानकर चलो 20 लाख ईसा पूर्व से जीरो आए, फिर जीरो के 700 साल इधर आए, तो 20 लाख ईसा पूर्व से लेके सेवन सेंचुरी एडी, मतलब एडी का मतलब है 6 के बाद वाला स्टार्ट हो चुका, ये पूरा जो टाइम पीरियड है इसे हम Ancient History कहते हैं। और इस Ancient History के बारे में हमें किस तरह से जानकारी मिली है, कौन से सोर्सेज से जानकारी मिली है, इसके आधार पर हम प्राचीन भारत के इतिहास को तीन पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। एक जिसे आप बोलते हैं प्री हिस्टोरिक एरा या प्राग ऐतिहासिक काल, दूसरा जिसे आप बोलते हैं आद्य ऐतिहासिक या proto historic era, and the last one जिसे आप हिस्टोरिक या फिर ऐतिहासिक काल कहते हैं। इन तीनों में क्या डिफरेंस है, ये तीनों कब से कब तक चलता है, 20 लाख से लेके सेवन सेंचुरी एडी तक। इतना तो समझ में आ गया ना, केवल एंशिएंट की बात करें तो Ancient History का वो टाइम पीरियड, प्राचीन इतिहास का ऐसा समय जिसके बारे में इतिहासकारों को सारी की सारी जानकारी केवल और केवल पुरातात्विक साक्ष्यों से मिला है। इस समय लोग ना लिखना पढ़ना जानते थे और कोई भी साहित्यिक साक्ष्य हमें उपलब्ध नहीं है, उसे बोलते हैं उस टाइम पीरियड को क्या, प्राग ऐतिहासिक काल। ओके, तो कौन सा ऐसा टाइम पीरियड है जिसके बारे में हमें केवल और केवल साहित्य, सॉरी, जिसके बारे में केवल और केवल हमें पुरातात्विक साक्ष्य मिलते हैं, तो इसमें हमें दिखाई देता है पाषाण काल, या फिर जिसे आप क्या बोलते हैं बच्चों, स्टोन एज कहते हैं। तो स्टोन एज, पाषाण काल, वो टाइम पीरियड है जिसके बारे में सारी की सारी इंफॉर्मेशन आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस से मिली है। कौन से आभूषण पहनते थे, पाषाण काल के लोग किस तरह के औजार का प्रयोग करते थे, उनके द्वारा जो मिट्टी के बर्तन प्रयोग में किए जा रहे थे, जो बस्तियां बनाई जा रही थी, अनाजों का प्रयोग किया जाता है, ये सारे जो अवशेष मिले हैं इसके आधार पे हमने पाषाण काल का इतिहास लिखा है। सभी के समझ में आ गया? तो ये वो टाइम पीरियड है जहां पर हमें केवल और केवल आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस मिलते हैं, यानी स्टोन एज के लोग लिखना पढ़ना नहीं जानते थे। ओके, एक स्टेप आगे बढ़ते हैं। आद्य ऐतिहासिक काल, ये वो टाइम पीरियड है जहां पर हमें आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस तो मिलते ही हैं, साथ ही साथ लिटरेरी सोर्सेज यानी लिखित साक्ष्य भी मिलते हैं। लेकिन इन लिखित साक्ष्यों का प्रयोग इतिहास को लिखने में बहुत ज्यादा या तो किया नहीं गया या तो किया ही नहीं गया है। ओके, अब इसके अंदर कौन सा टाइम पीरियड आता है? सबसे पहले इसमें हमें दिखाई देता है इंडस वैली सिविलाइजेशन या फिर जिसे आप बोलते हैं सिंधु घाटी सभ्यता। ओके, तो आपको जानकर हैरानी होगी कि स्टोन एज के बाद जो हमें इंडस वैली सिविलाइजेशन दिखाई देता है अप्रॉक्स 2700 बीसी या 2700 ईसा पूर्व से दिखता है, और ये लोग लिखना पढ़ना जानते थे। लेकिन इंटरेस्टिंग चीज क्या है कि ये जिस लिपि में लिखते थे, जिसको हम भावचित्रात्मक लिपि लिपि या फिर पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट कहते थे, उसको अभी तक डिसिफर नहीं किया गया या अभी तक पढ़ा नहीं गया। तो बहुत कोशिश की गई है, लेकिन जो इनकी लिपि थी सिंधु घाटी सभ्यता की, इसको पढ़ी नहीं जा सकी। अब जब पढ़ी नहीं गई है तो उसका प्रयोग इतिहास को लिखने में कैसे करेंगे? तो ये वो टाइम पीरियड था जब पुरातात्विक साक्ष्य और साहित्यिक साक्ष्य मिले हैं, लेकिन इन साहित्यिक साक्ष्यों का प्रयोग नहीं किया गया इतिहास को लिखने में। फिर भी हम पूरी तरह से किस पे रिलाय हैं? पुरातात्विक साक्ष्यों पे। तो ऐसे टाइम पीरियड में जो भी काल आता है उसको हम क्या बोलते हैं? आद्य ऐतिहासिक काल कहते हैं। और कहीं कुछ बुक्स ऐसी हैं जिसमें वैदिक एज को इसमें रखा गया और कुछ बुक्स ऐसी है जहां वैदिक एज को इसमें रखा गया। मैं मानकर चलती हूँ कि देखो वैदिक एज आधे ऐतिहासिक में ज्यादा सूटेबल है, क्योंकि देखो वैदिक एज जो है हमें दिखाई देता है अर्ली वैदिक, लेटर वैदिक, कब से कब तक? 1500 बीसी से लेके अप्रॉक्स 1000 सॉरी 1500 बीसी से लेके अप्रॉक्स 600 बीसी तक का जो टाइम पीरियड है उसको हम वैदिक एज कहते हैं। अब वैदिक काल के बारे में इंटरेस्टिंग चीज क्या थी, ये लोग लिखना पढ़ना जानते थे, लेकिन बाद में जाके इन्होंने लिखा है। ओके, इनिशियली हम देखते हैं कि सारी चीजें ओरली चल रही थी, यानी जितने भी वैदिक मंत्र थे वो एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन मौखिक रूप से जा रहे थे। और उसका रीजन भी क्या था? शुद्धता। जो आप वैदिक मंत्र का अगर उच्चारण करेंगे, अगर उसको उच्चारित करने में जो शुद्धता है और जो लिखने में शुद्धता, उन दोनों में डिफरेंस दिखाई देता है। ओके, तो लिखा हुआ उतना ज्यादा शुद्ध वचन करने में नहीं आता है। तो इसी वजह से इनिशियली जितने भी वैदिक हमें मंत्र दिखाई देते हैं वो कैसा जा रहा था? मौखिक, एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन जा रहा था। और बाद में, काफी बाद में जाके इसको संकलित किया गया, लिखित रूप दिया गया। तो यहाँ पर थोड़ा सा हिस्टोरियंस रुकते हैं और इन लिटरेरी सोर्सेज के जब इन्हें आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस नहीं मिलते तो वो थोड़ा सा इसको किनारे करते हैं। उसका रीजन क्या है, क्योंकि देखो कई बार क्या होता है ना कि एक हजार साल तक कोई बात मौखिक रूप से चल रही है तो उसमें बहुत सारे परिवर्तन हो जाते हैं ना। आपने कुछ बात बोला, अगले ने उसमें कुछ ऐड किया, उसके अगले ने कुछ और ऐड किया, उसके अगले ने कुछ माइनस कर दिया, समझ में आते हैं। तो बस इन दोनों को हम इस बेसिस पे किसमें डाल देते हैं, आद्य ऐतिहासिक काल में डालते हैं। ठीक है, अब आ जाता है ऐतिहासिक टाइम पीरियड, वो टाइम पीरियड जिसके बारे में हमें प्रॉपर आर्कियोलॉजिकल तो मिल ही रहे थे, लिटरेरी सोर्सेज मिलते हैं वो भी बड़े लेवल पर, और इनका यूज किया जाता है हिस्ट्री को लिखने में। तो आफ्टर 600 बीसी या फिर बोल सकते हैं बुद्ध काल के बाद का पूरा का पूरा समय ऐतिहासिक काल में आता है। ओके, और यहां पर हमें इतने बड़ी मात्रा में साहित्यिक साक्ष्य मिलते हैं। साहित्यिक साक्ष्य भी अलग अलग तरीके के, साहित्यिक साक्ष्य में हमें धार्मिक साक्ष्य मिलते हैं, साहित्यिक साक्ष्य में हमें राजनीतिक साक्ष्य मिलते हैं, साहित्यिक साक्ष्य में हमें जो लोक कथाएं होती हैं वो मिलती हैं, और साहित्यिक साक्ष्य में हमें विदेशी साक्ष्य भी मिलते हैं, क्योंकि इस समय बहुत सारे फॉरेन ट्रैवलर्स इंडिया में आ रहे थे। आ, कई सारे लोग जो बुद्धिज्म के फॉलोअर्स होते हैं ऐसे देश के लोग भी भारत में आ रहे थे, चाहे हम यूनानी की बात करें, चाहे हम चाइनीज की बात करें। और ये जो ट्रैवलर्स थे ये इंडिया में आके काफी लंबे समय तक रुकते और यहाँ के बारे में जो भी उन्होंने देखा वो काफी कुछ लिखा। तो बेसिकली ये वो टाइम पीरियड था जब हमारे पास में लिटरेरी सोर्सेज की भरमार हो गई, देश के स्तर पर, विदेशी स्तर पर भी, और उससे हिस्टोरियंस को काफी हेल्प मिला सबको पैरेलली एक तरह से पैरेलली कंपेयर करते हुए एक प्रॉपर हिस्ट्री निकालने में। ओके, तो आई होप यहां तक आपको समझ में आ गया होगा। अब ध्यान रखना है प्राचीन इतिहास के बारे में कैसे, कभी आपसे पूछा जाएगा कि भाई उस टाइम के पीरियड के बारे में कैसे आपको पता लगता है, तो दो ही सोर्सेज है, आर्कियोलॉजिकल, लिटरेरी। ओके, और इसके बेसिस पे हमने पूरे ancient history को, हिस्ट्री को ट्वेंटी लाख बीसी से लेके सेवन सेंचुरी एडी तक का टाइम पीरियड है उसको तीन पार्ट्स में डिवाइड कर रखा है। पहला pre historic, second one proto historic and the last one historic era. Okay, I hope यहां तक सभी के समझ में आ गया होगा। और ये देखो, ये बेसिक समझ गए ना, तो आगे तो पूरी कहानी है और बिल्कुल भी पैनिक नहीं होना है। यहाँ पर मैं कुछ कुछ टर्म्स यूज करूंगी, जैसे हम कहीं पर किसी राइटर का नाम ले ले, कहीं पर हम किसी टाइम पीरियड की बात करें, तो जो बच्चे ऐसे जिन्होंने पहले हिस्ट्री नहीं पढ़ा, डरना नहीं है कि अरे यार बीच से ही अचानक से नाम कहाँ से आ गया, क्योंकि ये चैप्टर्स कुछ ऐसे है ना जो अंदर क्या मिलने वाला है आपको आगे, उसके बारे में बाहर ही थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे रहे हैं, तो पैनिक नहीं करना है। वो सारी चीजें हम वन बाय वन जीरो से पढ़ेंगे, बस ये एक बाहर आपको ब्रीफ इंट्रोडक्शन दे रहा है, इस वजह से यहाँ पे कुछ नामों का जिक्र मिलेगा। ठीक है, अब पुरातात्विक साक्ष्य को थोड़ा सा और डेप्थ में जान लेते हैं। आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस जो भी हमारे दब गए हैं जमीन के अंदर, धीरे धीरे इसकी खुदाई हो रही है, एक्सकेवेशन से वन बाय वन चीजें मिल रही हैं। ठीक है, और मैंने आ, सामने से भी खुदाई को देखा तो मैं आपको अच्छे से बता पाऊंगी कि किस तरह से ये एक्सकेवेशन किया जाता है। पहले हम जान लेते हैं आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस होते क्या है, जिस विज्ञान के आधार पे पुराने टीलों का क्रमिक स्तरों में विधिवत उत्खनन किया जाता है। टीले बेसिकली क्या होते हैं, तो आ, होता क्या है, मतलब एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन या एक काल से दूसरा काल हमें दिखाई दे रहा है, तो एक काल जो वहां पे बसा हुआ था उसके ऊपर ही नया काल हमें दिखाई देता है, उसके ऊपर ही नया काल दिखाई देता है। तो इस तरीके से क्या होता है, टीलों का निर्माण होता है। हमें पता ही नहीं है कि नीचे कौन सी चीजें दबी हुई हैं, लेकिन जब एक्सकेवेशन होती है, उत्खनन होता है, तो वन बाय वन क्रम में हमें कई बार नीचे कुछ ऐसे एविडेंसेस मिलते हैं, जैसे आप बोलते हैं अंदर नीचे कहीं से खुदाई होती है, खुदाई करने में मंदिर निकल जाते हैं, कहीं मस्जिद निकल जाते हैं, कहीं कुछ और चीजें निकल जाती हैं। तो ये सब क्या है, ये एक टीला था जिसके अंदर में कुछ चीजें दबी हुई हैं। ठीक है, तो यहाँ पर यही बता रहा है, ऐसा विज्ञान जिसके आधार पर पुराने टीले, जितना भी ऐसे टीले हैं उनका क्रमिक उत्खनन किया जाता है, और उत्खनन के बाद जो प्राचीन लोग जो वहां कभी रहकर गए वो सब प्राचीन लोग हैं, उनके जीवन के बारे में भौतिक जानकारी मिलती है, उसे ही हम क्या बोलते हैं, आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस बोलते हैं। यहां तक समझ में आ गया। अब आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस बहुत सारे हैं, बहुत सारे पुरातात्विक साक्ष्य हैं, लेकिन हमारी हिस्ट्री को लिखने में जो दो इंपॉर्टेंट आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस जिनका रोल हमें दिखाई देता है, एक जिसे आप बोलते हैं कॉइन्स, सिक्के। ओके, आज हम कॉइन्स का यूज करते हैं। ओके, तो ये कॉइन्स जो है बहुत प्राचीन काल से चला आ रहा है, तब पेपर करेंसी नहीं थी, पेपरलेस का तो मतलब ही नहीं बनता। तो इनिशियली हमारे देश में बार्टर सिस्टम चलता था, बेसिकली कॉइन्स भी नहीं था। तो जो स्टोन एज था, जिसको आप बोलते हो पाषाण काल, वहां तो ऐसा कुछ था भी नहीं, कॉइन वगैरह भी नहीं था। बेसिकली वो लोग बार्टर सिस्टम का यूज करते थे। आ, आ, हमें दिखाई देता है इंडस वैली सिविलाइजेशन या जो नियोलिथिक के बाद वाला टाइम पीरियड होता है, बार्टर सिस्टम, वस्तु विनिमय प्रणाली। तुम्हारे पास टमाटर है, मेरे पास गेहूं है और मैं मेरे को टमाटर की जरूरत है और तुम्हें गेहूं की, तो हम अदला बदली करेंगे। तो इस तरीके से आवश्यकता की पूर्ति होती थी। लेकिन आगे जाकर हम देखते हैं महाजनपद एरा में कॉइन्स जो है वो इंट्रोड्यूस हुए थे, मेटल करेंसी जिसे हम बोलते हैं। तो ये जो कॉइन्स होते हैं ना, इन्होंने ये एक बहुत इंपॉर्टेंट आर्कियोलॉजिकल एविडेंस था। अभी हम आगे डिस्कस करेंगे कैसे ये जो कॉइन्स है ना, इससे हमें इतिहास को लिखने में, वंशावली, जो राजाओं की वंशावली थी उसके बारे में जानकारी इकट्ठा करने में, उनका टाइम पीरियड क्या था उसके बारे में, कहीं कहीं पे उनके धर्म के बारे में काफी कुछ जानकारी जो है, उस समय का जो ट्रेड था वो फ्लोरिश था या नहीं, काफी कुछ जानकारी हमें इन कॉइन्स से मिलता है। और दूसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट जो आर्कियोलॉजिकल एविडेंस होता है, जिसको आप बोलते हैं इंस्क्रिप्शन, अभिलेख। इंस्क्रिप्शन अभिलेख वहां से चालू होता है जब लोग लिखना जान चुके थे। तो जब लोग लिखना जान चुके थे, ऐसा नहीं है कि जो भी लिखा है वो आज तक बचा ही है। मतलब आज से मैं 4000 साल पुरानी बात कर रही हूँ, आज से मैं 5000 साल पुरानी बात कर रही हूँ, तो उस समय में कुछ ऐसी चीजें, ऐसे मटेरियल पे लिखा जाता था, जैसे पत्थर पर गुदवा के लिखवा देना, आ, जो ताम्रपत्र होते हैं यानी कि धातु के जो पतली पतली शीट्स बनाई जाती उस पर गुदवा के लिखवा देना, मंदिरों पे लिखवा देना, इस तरह से जो लिखा हुआ कहीं पे लिखावट जो बचा रह गया है उसको हम अभिलेख में काउंट करते हैं। ओके, और बड़े लेवल पर ऐसे इंस्क्रिप्शन हमें मिलते हैं। मौर्यंस के टाइम पीरियड में बहुत सारी इंफॉर्मेशन देते हैं इंस्क्रिप्शन। आप इमेजिन भी नहीं कर सकते कि मौर्यंस का जो इंस्क्रिप्शन था उसने पूरी टेरिटरी बता दी थी अशोक की, क्योंकि जहां जहां तक अशोक का एम्पायर था वहां वहां पर उसके रॉक एडिक्ट्स, रॉक इंस्क्रिप्शन हमें दिखाई देते हैं। और भी बहुत सारी चीजें उन इंस्क्रिप्शन पर अशोका ने अपने आदेश लिखवाए थे, बहुत सारे आ, आ, जो अपने लोग थे, अपनी प्रजा थी, उनके लिए काफी सारे कर्तव्य लिखे थे। तो बेसिकली ये दो ऐसे इंपॉर्टेंट आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस है जिस पर हम हमारी आज की क्लास में डिस्कस करने वाले। मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आप देख ही रहे हैं अभी UPSC का पेपर prelims का ठीक ठाक आया था, तो बस अभी आपको थोड़ा सा अपने आप को उसी लेवल पे प्रिपेयर करना है, क्योंकि यहां से अगर कोई क्वेश्चन पूछता है तो आपको सारे पॉइंट्स पता होने चाहिए। ओके, तो कॉइन्स और इंस्क्रिप्शन ये दो हमारे इंपॉर्टेंट आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस है जिसके बारे में मैं थोड़ी देर में आपको लेकर जाने वाली हूँ। ठीक है, तो अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आएगा, अच्छा ठीक है, हमने खुदाई की, खुदाई करने के बाद में हमें कुछ मिला, फिर और खुदाई की और कुछ मिला, फिर और खुदाई की और कुछ मिला, तो भाई आपने उसको समझा कि भाई ये ये बोलना चाह रहा है, आपने उसको पढ़ने की कोशिश की, आपने उन कॉइन से राजाओं के आकृति देखी, बहुत कुछ देखा, आप समझ तो पाए, लेकिन आपको ये कैसे पता लगा कि ये जो कॉइन्स और इंस्क्रिप्शन है ये इस टाइम पीरियड की बात कर रहा है, मौर्यंस की?
ये कॉइन्स और इंस्क्रिप्शन है, ये बुद्धिज्म की बात कर रहा है, ये इसकी बात कर रहा है। तो एक्चुअली आपको पता कैसे लग रहा है कि ये कब का है, मतलब आज आप चल रहा है चल रहा है अभी 2023, तो आपको कैसे पता लग रहा है कि किस टाइम पीरियड का है? तो थोड़ा सा यहाँ पर हम डिस्कस कर लें, यहाँ पर हम विज्ञान का सहारा लेते हैं और आ, उससे हमें पता लगता है आ, कि किस टाइम पीरियड की ये आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस है। एक चीज और यहाँ पर थोड़ा सा बीच में ऐड कर देते, टीला एक टर्म अभी यूज हुआ था, टीला। टीला बेसिकली क्या होता है, तो आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस कहाँ से मिलते हैं, जब हम हमारे जो धरती पे जो टीले बने हुए बड़े बड़े उनकी खुदाई करते हैं इस तरह से। ओके, तो वन बाय वन जब आप एक्सकेवेशन करते हैं तो हमें क्या मिलता है, अंदर से पुरातात्विक साक्ष्य मिलते हैं। टीला धरती की सतह के उस उभरे हुए भागों को कहते हैं जहां पर हमें नीचे पुरानी बस्तियां दिखाई देती हैं। ओके, और ये कई प्रकार के हो सकते हैं। तो जब आप एक्सकेवेशन करते हैं, यहाँ पे RS sharma यही बोल रहा है कि जब आप खुदाई करते हैं तो कई जगह पर तो खुदाई करने पे हमें क्या पता लगता है कि एक ही संस्कृति दिखाई देती है, एक ही तरीके के बर्तन, एक ही तरह के औजार, एक ही तरीके के आभूषण, एक ही तरह के घर, आप समझ पा रहे हैं। तो ऐसी खुद टीले की खुदाई जहां पर हमें एक ही तरह की संस्कृति दिखाई दे रही है उसको क्या बोलते हैं, एकल संस्कृति वाला टीला। ओके, अब कहीं पर हमने खुदाई किया तो वहां पर हमें पता लगा कि कोई एक संस्कृति तो बहुत प्रधानता में है, मतलब एक ऐसा कल्चर है जो बिल्कुल डोमिनेंस में दिखाई दे रहा है, उसका इफेक्ट ज्यादा दिखाई दे रहा है, लेकिन कहीं कहीं से छुटपुट हमें एक अलग संस्कृति भी दिखाई देती है। तो इसमें एक संस्कृति की तो प्रधानता रहती है, लेकिन उसके पहले की कोई संस्कृति या बाद की कोई ऐसी संस्कृति हमें मिल रही है, हल्की हल्की झलकियां दिख रही हैं, लेकिन उसका कोई खास प्रभाव या उसका कोई खास विशेष महत्व नहीं होता है। तो ऐसे वाले टीले को क्या बोलते हैं, मुख्य संस्कृति, यानी एक ही संस्कृति का यहाँ पे ज्यादा प्रभाव होता है, दूसरी एग्जिस्ट तो करती है जो उसके पहले की भी होती है उसके बाद की भी हो सकती है, लेकिन उसका इतना प्रभाव नहीं दिखता है। और तीसरा कैटेगरी जिसे हम बोलते हैं बहुसंस्कृति। बहुसंस्कृति का मतलब है कि जब आपने खुदाई की, ऐसे टीले का उत्खनन किया, तो आपको एक संस्कृति उसके बाद दूसरी कैसे डेवलप हुई, उसके बाद तीसरी कैसे डेवलप हुई, इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल है इंडस वैली सिविलाइजेशन। तो इंडस वैली सिविलाइजेशन के कई सारे ऐसे साइट्स मिले हैं जहां पर हमें हड़प्पा के पहले, प्राक हड़प्पा और हड़प्पा के बाद के जो उत्तर हड़प्पा काल का जो एविडेंस है वो तीनों ही मिलता है क्रम में, कि पहले यहाँ पर हड़प्पन प्राक हड़प्पा सभ्यता होगी, मतलब अपने हड़प्पा में कन्वर्ट होने से पहले का, ओके, डेवलपिंग स्टेज में होगा, फिर किस तरह से वो एक डेवलप नगर बना, अर्बन सिविलाइजेशन बना, और फिर किस तरह से वो डिक्लाइन हुआ। तो ये जो तीनों ही स्टेज हैं जब ये एक ही जगह पर दिखाई देती है तो इसको हम क्या बोलते हैं, बहुसंस्कृति। इसमें उत्तरोत्तर अनेक संस्कृतियां पाई जाती हैं, एक दूसरे के पैरेलल या फिर एक दूसरे से आगे पीछे भी थोड़ी चलती हुई हमें दिखाई देती है। क्लियर हो गया? तो बस ये ध्यान रखना है, एनसीईआरटी ने बोला है तो कहीं ऐसा ना हो आप पढ़ो तो लगे ये क्या बात कर रहा है। तो बस जो जब भी हम किसी टीले का उत्खनन करते हैं, हमें थोड़ा सा ऑब्जर्व करते हैं, तो हमें अगर पता लगता है कि भाई आ, केवल एक ही संस्कृति तो आप उसको क्या बोल सकते हैं, एकल संस्कृति वाला टीला। कोई एक डोमिनेंस में और एक का कम प्रभाव है तो उसको आप बोलेंगे मुख्य संस्कृति। और जब पैरेलली हमें कई सारी संस्कृतियां दिखाई देती है और सबका ही महत्व होता है तो उसको आप क्या बोलते हैं, बहुसंस्कृति। बस ज्यादा इसमें दबाव में नहीं आना है। और इस तरीके से देखो एक्सकेवेशन होता है, इस तरीके से खुदाई होती है। मतलब खुदाई मतलब ऐसे फावड़ा मार के एकदम खोदेगा नहीं, जब मिल जाता है नीचे कुछ तो उसको धीरे धीरे झाड़ू से निकाला जाता है। तसला पता नहीं आपके यहाँ क्या बोलते हैं, वहां की मिट्टी जो है वो धीरे धीरे उसमें ले जाते हैं ताकि कोई भी एविडेंस जो है वो नष्ट ना हो जाए, ठीक है। तो बहुत ही धीरे धीरे और बहुत ही लंबा प्रोसेस है एक्सकेवेशन का, एक दिन का नहीं है, बहुत समय लगता है और बहुत खर्चीला भी होता है, ठीक है। तो अभी बहुत सारे इंडिया में ऐसे साइट्स है प्रेजेंट डे में जिसका एक्सकेवेशन स्टार्ट भी नहीं हुआ है, ठीक है। अब जैसा कि मैंने अभी आपको बोला, ठीक है, खुदाई, टीले की खुदाई, तो अगर कहीं पे आपको अचानक से खुदाई करने पे नीचे से कुछ मिला, ओके, तो यहाँ पर बोल रहा है कि एक्सकेवेशन भी दो टाइप का होता है। अब डिपेंड करता है कि जब किसी जगह की खुदाई कराई जा रही है तो कितना बजट है हमारी गवर्नमेंट का, ओके। ज्यादा पैसे लगते हैं जब भी आप खुदाई कैसे करते हैं, क्षैतिज खुदाई करते हैं, इस तरीके की खुदाई करते हैं। और बहुत कम पैसे लगेंगे जब भी आप कैसी खुदाई करेंगे, अनुलंब खुदाई करेंगे, खड़ी इस तरह की खुदाई करेंगे, ठीक है। अब अनुलंब खुदाई और क्षैतिज खुदाई बेसिकली इनमें डिफरेंस क्या है, सबसे पहले बात करते हैं अनुलंब उत्खनन उत्खनन या फिर सीधी जो हम खुदाई करते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमें बहुत ज्यादा, हमारे पास नहीं है इतने रिसोर्सेज कि हम प्रॉपर बड़े लेवल पर खुदाई करें एक ही जगह की, लेकिन हमें पता है कि नीचे कई सारी संस्कृतियां हैं, तो अगर हमें उन सभी संस्कृतियों के बारे में जानना है, उन सभी के कालक्रम के बारे में जानना है, तो हम क्या कर सकते हैं, बहुत कम जगह की इस तरह से खड़ी खुदाई कर सकते हैं, बहुत कम जगह की। तो हमें एक पर्टिकुलर कल्चर के बारे में बहुत इंफॉर्मेशन तो नहीं मिलेगी, थोड़ी जगह से आपको थोड़ी ही इंफॉर्मेशन मिलेगी, लेकिन जब आप खड़ी खुदाई करते हैं तो आपको पता लग जाएगा इसके बाद ये, इसके बाद ये, इसके बाद ये, एक्चुअली बात नहीं, इसके पहले ये, तो सबसे बाद में ये आया है, इसके पहले ये कल्चर था, फिर ये कल्चर था, फिर ये कल्चर था, फिर ये कल्चर था, तो आपको एक क्रम के बारे में जानकारी मिल पाती है। और ये जो खड़ी खुदाई होती है इसमें थोड़ा पैसा कम लगता है, समय कम लगता है, जल्दी से आप जान पाते हैं, लेकिन डिटेल से नहीं जान पाते। जल्दी जानेंगे लेकिन डिटेल में नहीं जानते। तो अनुलंब उत्खनन में सीधी खड़ी लंबवत खुदाई होती है। इसमें विभिन्न संस्कृतियों का कालक्रमिक तांता उद्घाटित होता है कि एक के बाद एक कौन सी संस्कृति हमें दिखाई देती है, लेकिन ये लिमिटेड एरिया में होता है और इससे लिमिटेड इंफॉर्मेशन ही मिल पाती है किसी भी संस्कृति की। थोड़ी जगह की खुदाई करोगे थोड़ी जानकारी मिलेगी ना। अब आ जाते हैं क्षैतिज उत्खनन। क्षैतिज उत्खनन का मतलब है कि जो एक कल्चर आपको मिला है, अब आप उसी के बारे में, आप और डेप्थ में नहीं जा रहे, आप उसी कल्चर की दूर तक खुदाई कर रहे हो जहां तक आपको लग रहा है कि ये कल्चर फैला हो सकता है। For example Indus valley civilization है ना, पहले एक केवल साइट मिला था हड़प्पा, लेकिन जब एक्सकेवेशन किया गया तो बड़े लेवल पर मोहनजोदड़ो, लोथल, कालीबंगा, राखीगढ़ी, धौलावीरा, आप समझ पा रहे हैं, तो इतने सारे हमें साइट्स मिलते गए। तो ये कौन सा एक्सकेवेशन था, इसको आप बोल सकते हो क्षैतिज उत्खनन। क्षैतिज उत्खनन में समय बहुत लगता है और पैसा बहुत लगता है, लेकिन क्षैतिज उत्खनन से आपको अच्छी जानकारी मिलती है उस टाइम पीरियड के बारे में, उस कल्चर के बारे में डिटेल से, डेप्थ से इंफॉर्मेशन मिल पाती है। तो बस यही लिखा है कि क्षैतिज उत्खनन में टीले के वृहद भाग की खुदाई की जाती है, इससे उस स्थल काल की संस्कृति का पूर्ण आभास मिल पाता है, आपको एग्जैक्ट पता लग पाता है उनके बारे में, दूर तक आप खुदाई कर पाते हैं तो बहुत सारे आपको एविडेंसेस मिलते हैं, आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस, जिसका आप यूज कर पाते हैं, ठीक है। तो बस ये ध्यान रखना है। आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस कहाँ से मिलेंगे, जब आप टीले की खुदाई करेंगे। हम देख रहे हैं टीले की खुदाई करते हुए हमें तीन टाइप के टीले दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। एकल संस्कृति हो गया, मुख्य संस्कृति हो गया और बहु संस्कृति हो गया। फिर हमने देखा ये एक्सकेवेशन भी दो टाइप का होता है, कहीं पर वर्टिकल कहीं पर हॉरिजॉन्टल, दोनों में डिफरेंस क्या है और क्यों, किससे हमें किस तरह की जानकारी मिलती है, ये हमने जान लिया। बीच में ही मैंने एक और जगह पे ये थोड़ा सा आपको बताया था, फिर रुक गई क्योंकि आगे ही आने वाला था कि भाई जब हमें खुदाई करने में बहुत सारी चीजें मिल रही है तो हमें कैसे पता लगेगा कौन सी चीज पहले की कौन सी चीज बाद की है। तो इसमें हम साइंस का सहारा लेते हैं और जो भी हमें अवशेष मिलते हैं, कुछ तो ऐसे अवशेष होते हैं जो जीवित वस्तुओं के जीवित वस्तुओं के थे, मतलब जो जीवित जी जिसमें प्राण था। फॉर एग्जाम्पल ह्यूमन बींग्स हो गए, जैसे हम लोग हो गए, फॉजल फॉजल्स हो गए, जैसे कि फ्लोरा फौना हो गए, पेड़ पौधे हैं, जानवर हैं, उनके अवशेष हो गए, मानव के अवशेष हो गए। तो ये सब क्या थे, इनमें जीवन था, ठीक है। तो ऐसे सभी वस्तुएं आपको पता है कार्बन से मिलती है और इसी का हमें एक समस्थानिक दिखाई देता है आइसोटोप रेडियो कार्बन। और इसका क्या एक कैरेक्टर होता है, कैरेक्टरिस्टिक होता है कि जब तक हवा, भोजन, पानी मिलता रहता है, हमारी बॉडी में आज भी कार्बन डीके हो रहा है, लेकिन इसकी वजह से लगातार उसका फॉर्मेशन भी हो रहा है, तो वो चीजें बैलेंस चल रही है। लेकिन जब डेथ हो जाती है, जब मृत हो जाते हैं जितनी भी जीवित वस्तुएं, चाहे मानव, पेड़ पौधे, पशु पशु पक्षी हो गए, तो इनमें केवल डीके का प्रोसेस चलता है, बनता नहीं है, क्योंकि प्राण तो है ही नहीं, आप हवा नहीं ले रहे हो, पानी नहीं ले रहे हो, भोजन नहीं ले रहे हो, तो इनमें केवल क्षय होता है। और ये जो क्षय की प्रक्रिया होती है ना, ये निश्चित होती है कि इतने समय में इतना ही डीके होगा। और हम क्या करते हैं, हम मतलब जो आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस का यूज करते हैं हिस्ट्री को लिखने के लिए, तो वो इस तरह के जो भी एविडेंसेस मिलते हैं कार्बन डेटिंग प्रोसेस के आधार पर वो अनुमान लगाते हैं कि इतना क्षय हो गया है, इसका मतलब है कि इतने समय में इतना क्षय, इतना एज पुराना होगा, तो आप बोल पाते हैं कि ये 2000 साल पुराना है। इंडस वैली सिविलाइजेशन आज से 4000 साल पुराना था, आप समझ पा रहे हैं। स्टोन एज आज से 5000 साल पुराना, उसमें भी कोई 10 लाख साल पहले, कोई 2 लाख साल पहले के एविडेंसेस मिल रहे हैं, आप समझ पा रहे हैं। तो बेसिकली ये हम यूज करते हैं जब भी हमें कोई ऑब्जेक्ट मिलता है उसका एक तरह से टाइम पीरियड डिसाइड करने में। ओके, इसके अलावा हमें और भी एविडेंसेस मिलते हैं, केवल यहीं तक तो सीमित सीमित नहीं है। धातु परीक्षण, हमें जो औजार मिलते हैं हम उनका भी जो मेटल है उसका प्रॉपर अच्छे से परीक्षण करते हैं।
साइंटिफिक तरीके से, तब हमें पता लग पाता है उसकी प्रकृति के बारे में, उसके डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में काफी सारी चीजें हमें पता लगती है। इसी तरह पशु अवशेष परीक्षण, उसमें हम हड्डियों का प्रयोग करते हैं, पशुओं की जो हड्डियां मिलती हैं उनका प्रयोग करके हमें पता लगता है। मतलब कैसे बताया जाता है कि इंडस वैली सिविलाइजेशन में गायों का महत्व, सॉरी इंडस वैली सिविलाइजेशन में गायों का महत्व नहीं था, और आगे चल के वैदिक एज जो होता है वो गायों से परिचित थे, उसका महत्व था। इंडस वैली सिविलाइजेशन में हमें दिखाई देता है घोड़े से वो कुछ परिचित थे लेकिन उसका महत्व नहीं था। वैदिक एज में हमें दिखाई देता है घोड़ों का बहुत ज्यादा महत्व हो जाता है। तो कैसे, तो यही जो उनके हड्डियों के अवशेष मिले हैं इससे हमने परीक्षण किया, इसका भी प्रयोग किया जाता है काफी सारी जानकारी इकट्ठा करने में। इसके अलावा जो परागकण होते हैं, जैसे कि पेड़ पौधे होते हैं, उनके पराग जो बचे हुए रहते हैं उनका भी प्रयोग किया जाता है। तो बेसिकली ये चीजें हैं जिनका हम यूज करते हैं आ, आ, जानने में कि कितना पुराना होगा, कितने प्राचीन काल का होगा, ठीक है। तो बस यही था, थोड़ा सा आर्कियोलॉजिकल एविडेंस के बारे में आपको बताया था। इस पर आप लोग देख लेंगे, यहीं से स्टार्ट होता है बैकग्राउंड बनाना, बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है, वर्ड टू वर्ड यही चीजें। एक स्टेप हम आगे बढ़ते हैं, दो आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस है मोस्ट इंपॉर्टेंट, एक जिसको आप बोल रहे हैं कॉइन्स और दूसरा जिसे आप बोल रहे हैं इंस्क्रिप्शन, सिक्के और अभिलेख। अब देखो सिक्के और अभिलेख जो है ये तो आप आगे पढ़ेंगे सारी चीजें, अभी बिल्कुल पैनिक नहीं करना है। सिर्फ यहां पर मेरा बताने का मोटिव ये है कि जब आप कॉइन्स को देखते हो तो इससे क्या पता लगता है, मतलब कॉइन्स का इंपॉर्टेंस क्यों है, इससे क्या स्टडी कर पाते हैं हिस्टोरियंस हमारे, इंस्क्रिप्शन से क्या पता लग पाते हैं। तो थोड़ा सा बस वेट करिए, अभी तुरंत पता लगेगा कॉइन्स का क्या इंपॉर्टेंस है। तो यहाँ पर बस एक फैक्चुअल डेटा बता रहा है कि जब भी कॉइन्स का स्टडी किया जाता है तो उसको न्यूमिस्मैटिक्स या फिर मुद्रा शास्त्र कहा जाता है। ओके, प्राचीन भारत में धातु मुद्रा का प्रचलन था, यानी पहले पेपर करेंसी नहीं थी। सबसे पहले जो करेंसी आई थी उसको हम क्या बोलते हैं, मेटल करेंसी, यानी धातु की मुद्रा का प्रयोग किया जा रहा था। और वो धातु की मुद्रा भी सबसे पहले कब इंट्रोड्यूस हुई थी, तो जो स्टोन एज के लोग थे वो लोग करेंसी यूज नहीं करते थे। ओके, इंडस वैली सिविलाइजेशन जो कि एक अर्बन सिविलाइजेशन थी, ट्रेड कर रहे थे मिस्र मेसोपोटामिया से, लेकिन ये लोग भी कॉइन्स का यूज नहीं करते, मतलब करेंसी का यूज नहीं करते थे, बार्टर सिस्टम ही चलता था। लेकिन इसके बाद से वैदिक एज आया। वैदिक एज तो पता ही है आपको, रूरल सिविलाइजेशन थी, तो कोई मतलब ही नहीं करेंसी का। इवन इनका तो ट्रेड भी फ्लोरिश नहीं था, ये लोग बस काम काम के लिए व्यापार करते थे, नाम नाम जरूरत भर का। लेकिन इसके बाद से जो महाजनपद एरा आता है 600 बीसी के आसपास, वहां पर सबसे पहले हमें कॉइन्स दिखाई दिए, उसे हम पंच मार्क कॉइन कहते हैं, जो सिल्वर के थे। पंच मार्क मतलब बेसिकली जब कॉइन्स बनाए जाते थे तो उस पर मार्क पंच किया जाता था, किसी तरीके की निशानी लगाई जाती थी, इस वजह से उसे पंच मार्क कॉइन कहते थे। तो सबसे पहले कॉइन्स जो है वो 600 बीसी के आसपास ही हमें इंट्रोड्यूस होते हुए दिखाई देता, और वो क्या था, मेटल। ओके, तो सबसे पहले यहाँ पर ये बता रहे हैं कि प्राचीन भारत में जो मुद्रा प्रचलित थी वो धातु की हुआ करती थी, और ये जो कॉइन्स थे ना वो अलग अलग मेटल के होते हैं, तांबी सॉरी तांबा, चांदी, सोना, शीशा, अलग अलग जिस जगह पे जो मेटल जो है ज्यादा प्रभावशाली था। ओके।
गोल्ड कॉइन्स भी आगे इंट्रोड्यूस होंगे। इनिशियली तो हमें सिल्वर, कॉपर यही कॉइन्स दिखाई देते हैं। गोल्ड कॉइन्स हमें फर्स्ट सेंचुरी बीसी के आसपास हमें दिखता है। इंडो ग्रीक्स जो आएंगे ना वो इंट्रोड्यूस करते हैं पहली बार इंडिया में गोल्ड कॉइन्स। जो शीशे के कॉइन्स है वो ज्यादा सातवाहनों के टाइम में दिखाई देते हैं, क्योंकि सातवाहन जो है ना वो रहते थे आंध्र प्रदेश आसपास के क्षेत्र में, जहां पर हमें काफी ज्यादा शीशा मिलते हुए दिखाई देता है। तो कोई भी कल्चर किस जगह पर है, वहां पे कौन सा मेटल मिल रहा है, तो वो कॉइन्स भी ज्यादातर उसी मेटल में हमें इशू होते हुए दिखाई देते हैं। तो बस यहाँ पर यही बता रहा है। इसके अलावा आ, काफी सारी हमें ऐसे मिट्टी के सांचे मिले हैं जिसमें धातु की मुद्रा को बनाया जाता था, तो बड़ी संख्या में हमें ऐसे सांचे मिले हैं। और अगर हम इन सांचों की बात करें ना कि इनकी संख्या हमें ज्यादा कहाँ दिखाई देती, तो पता लगता है कुषाण काल से लेके गुप्तोत्तर काल तक। तो आपको क्रोनोलॉजी पता है, नहीं पता प्लीज जाइए इंट्रोडक्शन लेक्चर देखिए, फर्स्ट लेक्चर डिटेल से क्रोनोलॉजी बताया था, स्टोन एज, फिर आता है आपका Indus valley civilization, next one Vedic age दिखाई देता है, फिर आता है आपका महाजनपद एरा, फिर आता है मौर्योत्तर, फिर आता है पोस्ट मौर्यन। ठीक है, तो जो कॉइन्स है मेटल कॉइन वो इंट्रोड्यूस तो यहाँ से हो जाते हैं 600 बीसी से, इसके पहले पूरा बार्टर सिस्टम था। ओके, 600 के बाद हमें दिखाई देता है कॉइन्स, लेकिन ये कॉइन्स जो है ना वो बड़ी संख्या में नहीं थे। यहां पर बोल रहे हैं ना कि बड़ी संख्या में कॉइन्स कब इशू हो रहे हैं, तो हमें पता लग रहा है जो कॉइन बनाने के सांचे जब ज्यादा बन रहे हैं, इसका मतलब है कॉइन्स भी ज्यादा बन रहे हैं। और ऐसी बड़ी संख्या में सांचे हमें कब से दिखाई देते हैं, post Mauryan. Post Mauryan time यानी मौर्यंस का जब डिक्लाइन हो गया था तो हमें पता लगता है कि यहाँ पर नॉर्थ वेस्ट से काफी सारे फॉरेन इन्वेडर्स आए थे, इंडो ग्रीक, शक, पार्थियन, कुषाण। और यही यहाँ पर बता रहा है कि जो सांचे है ना बड़ी संख्या में आपको कब मिलते हैं, कुषाण काल से लेके गुप्तोत्तर टाइम पीरियड, या फिर इन शॉर्ट आप बोल सकते हैं पोस्ट मौर्यन, फिर आता है गुप्ता एरा और फिर आता है पोस्ट गुप्ता, यानी फर्स्ट सेंचुरी बीसी से लेके अप्रोक्स सेवन सेंचुरी एडी तक का जो टाइम पीरियड था, यहां पर हमें बड़ी संख्या में सांचे दिखाई देते कॉइन्स बनाने के, यानी यहाँ पे बड़ी मात्रा में आपके कॉइन्स बन रहे हैं। अब इससे क्या पता लगेगा अभी आप जानेंगे। जब बड़ी संख्या में कॉइन्स बनते हैं तो क्या बता रहे हैं, लोग ज्यादा रुपयों का यूज करें, यानी ट्रेड होगा, प्रॉस्पर होगा वो रीजन, है ना, बहुत सारी चीजें हमें पता लगती है इससे। ठीक है, आगे आरंभिक सिक्के, इनिशियली जो हमें कॉइन्स मिलते हैं 600 बीसी के आसपास, जैसा मैंने आपको बोला पंचमार्क कॉइन, तो उन कॉइन्स को जब हिस्टोरियंस के हाथ में आए तो हिस्टोरियंस ने देखा वहां पे हमें कुछ छोटे मोटे सिंबल्स बने हुए दिखाई दिए। लेकिन आगे चल के जब पोस्ट मौर्यन टाइम पीरियड हुआ, इंडो ग्रीक्स आए, तो ना केवल इन्होंने गोल्ड कॉइन इशू किए बल्कि इन्होंने अपने कॉइन्स पर अपने राजाओं की आकृति छपवाई। अब आप इमेजिन करिए एक कॉइन है, पोर्ट्रे हुआ है, उसमें एक राजा का पिक्चर और उसमें बाद में लिखा भी लिखा भी जाने लग गया उसी कॉइन में कि भाई ये जो है ये टाइम पीरियड है, उसका नाम लिख दिया गया। आप समझ पा रहे हैं। तो इनिशियली तो कुछ सिंबल्स दिख रहे थे कॉइन पे 600 बीसी के आसपास, लेकिन बाद में उसमें राजाओं की आकृति, देवताओं के नाम, मतलब कोई राजा है वो राजा किसी पर्टिकुलर रिलीजन को फॉलो करता है तो वो कॉइन इशू कर रहा है तो वो क्या कर रहा है, उसमें देवता की आकृति छपवा दे रहा है। अब आप ये खुद से भी आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं पर्टिकुलर किसी भगवान को बहुत मानती हूँ, ठीक है, बचपन में मैं एग्जाम देने दिया कर दिए देने जाया करती थी, तो इसको कोई पर्सनली लेना मत, मैं बस अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रही हूँ। तो पता नहीं क्या था, पेपर पढ़ा और नहीं पढ़ा वो बात की बात है, पेपर आते हैं उस पर ओम लिख देते थे। तो ये क्या होता है ना, मतलब अब आपकी एक आस्था दिखा रहा है। तो ऐसा ही कुछ होगा जो आप कनेक्ट कर सकते हैं कि जब कोई राजा जो कोई पर्टिकुलर रिलीजन को फॉलो करता होगा, फॉर एग्जांपल कोई बुद्धिज्म को मानता होगा, अब वो कॉइन इशू कर रहा है तो वो बुद्ध के सिंबल बना देगा, कोई पर्टिकुलर किसी गॉड गॉडेस को मानता होगा तो वो कॉइन इशू करेगा उसमें सिंबल, तो उससे क्या पता लगेगा, अच्छा इसके टाइम पीरियड में कॉइन्स पे ये सिंबल मिल रहा है इस देवी देवता का, इसका मतलब है कि ये इसका फॉलोअर था, हमें उस समय के धर्म के बारे में पता लगा, उसके पर्टिकुलर धर्म के बारे में पता लगा, ठीक है। कुछ कुछ में तिथियों का उल्लेख है, तो ये जो कॉइन्स मिलने लगते हैं ना बड़े नंबर्स पे फर्स्ट सेंचुरी बीसी के आसपास में, उसमें राजाओं की आकृति तो पता लगा अच्छा ये टाइम पीरियड पे इस राजा की आकृति, यानी यहाँ पर ये राजा रूल करता था, ये इंडो ग्रीक किंग था, इसका टाइम पीरियड ये है, इसका मतलब है यहाँ से इसका काल चालू हुआ। अब समझ पा रहे, तो बहुत सारे इंफॉर्मेशन ये कॉइन्स जो है हमें देकर गए हैं। इसके अलावा सिक्कों के आधार पर इन्हीं कॉइन्स का यूज करते हुए हमने बहुत सारे राजवंशों का इतिहास लिख डाला इन कॉइन्स के बेस पर, कि केवल वहीं पर नहीं बल्कि हम आगे देखते हैं कश्मीर वाला रीजन हो गया, आगे जो हमें दिखाई देते हैं गुप्ताज हो गए, पोस्ट गुप्ता टाइम पीरियड है, यहाँ पर भी काफी सारे कॉइन्स इशू किए गए। तो इन कॉइन से भी हमने राजाओं की वंशावली लिख दी, सातवाहनों ने काफी सारे कॉइन्स इशू किए, तो कॉइन्स का हमारे लिए बहुत ही ज्यादा यूज होता है, ठीक है। स्पेशली ये कब दिखाई देता है, इंडो ग्रीक्स के आने से, यानी यहाँ पर कॉइन्स आए लेकिन एक्चुअल जो उसका इंपैक्ट है वो पोस्ट मौर्यन से हमें दिखाई देता है, जहां पर हमें ज्यादा इंफॉर्मेशन मिलने लग जाती है, ठीक है। एक स्टेप और हम आगे बढ़ जाते हैं, यहाँ तक सबको क्लियर है? एक बार कमेंट सेक्शन में फटाफट बता देंगे, बस इसको एक बार अच्छे से आप पढ़ लीजिए, अच्छे से आप रिवाइज कर लीजिए, बुक में सारी चीजें यही लिखी है, बस इसको यहाँ पे थोड़ा सा सिस्टमेटिक वे में प्रेजेंट कर दिया गया है। अब सिक्कों का प्रयोग कैसे और हमें क्या इंफॉर्मेशन मिलती है, तो सिक्कों का ज्यादा प्रयोग जो है वो दान दक्षिणा, खरीद बिक्री, वेतन मजदूरी के भुगतान में, ये सब में भी हो रहा था, ठीक है। तो ज्यादा से ज्यादा कॉइन यूज करें, इसका मतलब है आपको पता लग पा रहा है ना कि भाई खरीद बिक्री बहुत ज्यादा हो रही है, यानी कि इनका जो है डिमांड और सप्लाई वाला सिस्टम पे पूरा मार्केट बेस्ड है। आपको पता है कि वेतन मजदूरी के भुगतान में हो रहा है, यानी कि उनकी इकॉनमी के बारे में पता लग रहा है। जितना ज्यादा कॉइन्स का यूज किया जा रहा है, जिस तरीके से यूज किया जा रहा है, उससे आप उनकी इकॉनमी को प्रिडिक्ट कर पा रहे हैं कि इसकी इकॉनमी कैसे होगी, फ्लोरिस्ड होगी नहीं होगी। ओके, नेक्स्ट, व्यापारी और स्वर्णकारों की श्रेणियां श्रेणियां बनी होती थी, अभी नहीं जाना है इस पे, जब हम आगे पढ़ेंगे पोस्ट मौर्यन एरा गुप्तास के बारे में तो हमें पता लगता है कि जो व्यापारी थे ना, व्यापारियों ने अपने अपने ग्रुप बना रखे थे, श्रेणी बना रखी थी। आज भी आपने कई बार देखा होगा, जैसे मैंने पर्टिकुलर आ, किसी भी लेवल पर आप देख सकते हो, जैसे ऑटो स्टैंड पे जाओ, वहां पर बोलो ऑटो वाले को कि भाई सारे ऑटो वाले आएंगे, अगर आप कभी रेलवे स्टेशन से निकल रहे हैं, आप बोलो एक को कि भाई इतने रुपए ले ले, वो सबका इशारा चल रहा होता है। उनका एक ग्रुप बना हुआ है, उन्होंने एक अपना मार्केट रेट फिक्स कर रखा है, कोई नहीं उसको तोड़ता है कि भाई तू तोड़ेगा तो फिर हमारे ग्राहक जाएंगे और तू ज्यादा लेगा तो ये दिक्कत। तो एक इस तरह से श्रेणी, मतलब जहाँ पे प्रॉपर मार्केट प्राइस फिक्स कर लेना, नॉर्म्स भी बना लेते हैं कुछ लोग, अपने मानदंड बना लेते हैं, अपने रूल्स भी बना लेते हैं कि भाई हमें इस इस तरीके से बिहेवियर करना है, पहले तू जाएगा बाद में मैं जाऊंगा, इस टाइप का स्ट्रक्चर। मार्केट में भी आपको देखेगा सब्जी मंडी वगैरह में प्रॉपर रेट फिक्स कर लेते हैं, मतलब ये सारी चीजें। तो ऐसी ही कुछ श्रेणियां हमें उस समय भी दिखाई देती थी एंशिएंट टाइम पीरियड में। तो जो व्यापारी और स्वर्णकार की श्रेणियां होती थी वो लोग भी कॉइन्स चलाते थे, ठीक है, और उससे पता लगता था कि भाई उस समय कितना ज्यादा फ्लोरिश्ड था उस समय की शिल्पकारी व्यवस्था, या उस समय व्यापार कितने उन्नत श्रेणी में था कि जो व्यापारी और और स्वर्णकार है ये लोग खुद उनकी श्रेणियां खुद कॉइन्स इशू करती रही है, यानी इतना डेवलप स्टेज का हमें स्ट्रक्चर दिखाई देता है उस समय के ट्रेड का, ठीक है। इसके अलावा बोल रहा है कि बहुत सारे हमें सिक्के, जब हम नंबर ऑफ कॉइन्स देखते हैं तो हमें पता लगता है ज्यादातर सिक्के जो है वो पोस्ट मौर्यन टाइम पीरियड के, अभी मैंने बोला इंडो ग्रीक के बाद से हमें दिखाई देने लगते हैं और गुप्तोत्तर काल तक जाते हैं। लेकिन जैसे पोस्ट गुप्ता टाइम पीरियड हमें दिखाई देता है वहां पर नंबर ऑफ कॉइन्स हमें कम दिखाई देने लगते हैं। पहले मार्केट में बहुत कॉइन थे, धीरे धीरे कॉइन्स कम होने लग गए। अब कॉइन्स बहुत ज्यादा आना दिखाता है कि ट्रेड बहुत ज्यादा हो रहा है, प्रॉस्पेरिटी है, ओके। और कॉइन्स का एकदम से निकलना यानी व्यापार कम है, प्रॉस्पेरिटी कम हो रही है। तो बस यही बोल रहा है कि इसका भी हिस्टोरियंस ने यूज किया है। मौर्योत्तर से पोस्ट मौर्यन तक तो कॉइन्स बड़े लेवल पर दिखाई देता है, लेकिन इसके बाद से कॉइन्स धीरे धीरे कम होने लग जाता है, जिससे व्यापार वाणिज्य में हमें शिथिलता दिखती है। और हमने प्रेडिक्ट किया कि पोस्ट मौर्यन के बाद से किस तरह से धीरे धीरे ट्रेड डिक्लाइन होगा, जो एक एम्पायर का यूनिफाइड स्ट्रक्चर था वो टूटेगा, नॉर्थ में छोटे छोटे राजपूताना स्टेट्स दिखाई देंगे, साउथ में हमें सेंट्रल में दिखाई देते हैं पाल, प्रतिहार, राष्ट्रकूट दिखाई देते हैं, दक्षिण में हमें चोलास दिखाई देते हैं, ये सारी चीजें। तो छोटे छोटे स्टेट्स का अस्तित्व आता है पोस्ट मौर्यन के बाद में, क्योंकि उस समय ट्रेड या एक एम्पायर धीरे धीरे डिक्लाइन होता है। अगला, सिक्कों पर देवताओं की आकृति। अब कौन से देवता की आकृति हो रही है या किस तरह के सिंबल्स बने हुए हैं, सिंबल जैसे स्वास्तिक हो गया या कोई और पर्टिकुलर सिंबल हो गया, वो भी दिखाता है उनके आ, उनके धर्म के बारे में कि भाई उनकी धार्मिक आस्था किस तरफ थी, और आप उस टाइम पीरियड के धर्म को अच्छे से क्या कर सकते हैं, एक तरह से लिख सकते हैं, बता सकते हैं, ओके। तो बस ये है कॉइन्स। जब भी आप इसका स्टडी करते हैं, देखो हमारे स्टूडेंट्स ने कितने अच्छे से स्टडी किया कॉइन्स को, इसके नंबर्स को स्टडी किया, इसके सांचों को स्टडी किया, इस पे लिखा क्या है, इन सबको बहुत अच्छे से पढ़कर फिर डिसाइड किया कि अच्छा ये ये समय में इस इस कॉइन से ये ये चीजें हमें पता लग रही है। बेसिकली इकोनॉमी के बारे में पता लग रहा है, रिलीजन के बारे में पता लग रहा है, राजाओं की वंशावली के बारे में पता लग रहा है, डेट्स के बारे में इंफॉर्मेशन मिल रही है। तो इतनी सारी इंफॉर्मेशन जो है वो कॉइन्स देकर जाता है, ओके। अब आ जाता है इंस्क्रिप्शन, अभिलेख। दूसरा इंपॉर्टेंट आर्कियोलॉजिकल एविडेंस है हमारा। आ, अभिलेख, पुरातात्विक साक्ष्य। अब देखो इंस्क्रिप्शन का क्या है, आ, पहले इसके बारे में एक छोटा सा डेटा बता रखा है कि इसको एपिग्राफी कहा जाता है, पुरालेख शास्त्र। जब भी हम इंस्क्रिप्शन को जो पढ़ते हैं, आ, इस पुरातत्व का अध्ययन करना क्या कहलाता है, पुरालेख शास्त्र या एपिग्राफी के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट, अभिलेख कहाँ मिलते हैं? अभिलेख मतलब क्या होता है, छोटी सी बातें कहीं पर लिखवा देना, और ये एंशिएंट टाइम पीरियड में हमें दिखाई देता है। ये एक आर्कियोलॉजिकल एविडेंस है, भौतिक अवशेष है ये, ठीक है। भौतिक अवशेष मतलब कि एंशिएंट टाइम पीरियड में जब लिपि आ, मिली, मतलब जैसे कि जहां से लिखना चालू हुआ, जैसे इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोग लिखना जानते थे, ठीक है, वैदिक एज के लोग भी लिखना जानते हैं, बाद में हमें दिखाई देता है। अशोकास के टाइम पीरियड से लिखना तो पता ही था, लिपि तो थी, लेकिन ज्यादा इंस्क्रिप्शन के फॉर्म में लिखना चालू हुआ। तो ये एक आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस है। और बेसिकली इंस्क्रिप्शंस जो है वो हमें कहाँ पर पाए जाते हैं, छोटे छोटे जो लेख होते थे ये कहाँ मिलते हैं हमें, मुहरों पर मिलते हैं। मुहर, मुहर क्या हो रहा है अब यहाँ पे, मुहर का मतलब समझिएगा, इंडस वैली सिविलाइजेशन में हमें पता लगता है कि इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोग, हालांकि कॉइन नहीं था उस समय, लेकिन वो लोग ट्रेड किया करते थे, ठीक है। सेंट्रल एशिया वाला रीजन हो गया, मेसोपोटामिया है, मिस्र हो गया, अफ्रीका, नॉर्दर्न अफ्रीका वाले रीजन, इनसे ट्रेड करते थे, ठीक है। अब बड़े लेवल पर इंटरनेशनल ट्रेड या नेशनल ट्रेड भी चल रहा था अलग अलग जगह से। तो जब ये ट्रेड करते थे उस समय पे इतनी टेक्नोलॉजी तो थी नहीं, यहाँ से वहां सामान भेज रहे हैं, सामान में कुछ गड़बड़ कर दिया तो क्या, तो ये लोग क्या करते थे, मुहर निकालते थे जिसको आप सील कहते हैं। और जैसे कोई सामान है उसको पैक किया, उस पर गीली मिट्टी का छाप मार, लेप लगाया, और जो इनकी मुहर होती थी ना, मुहर मतलब जैसे पत्थर का हो सकता है, धातु का हो सकता है, उस पर कुछ सिंबल का शेप दे दिया जाता था और उससे ठप्पा मार दिया जाता था कि अगर ये सील टूटी मतलब छेड़ा गया है। तो इस तरह के बहुत सारे नंबर ऑफ सील्स थाउजेंड्स में हमें इंडस वैली सिविलाइजेशन, इसके अलावा मेसोपोटामिया में भी काफी सारे इस तरह के सिलेंड्रिकल सील्स मिलते हैं, वो लोग भी ट्रेड किया करते थे। तो इस तरह के मोहर्स पर जो हमें सिंबल्स मिलते हैं ना, उसमें लिखा हुआ भी है काफी कुछ, हालांकि हम पढ़ नहीं पाए हैं। तो इंस्क्रिप्शन हमें मोहर पे मिल सकता है, इंस्क्रिप्शन हमें पत्थर के जो स्तंभ थे उन पे मिल सकता है, स्तूप पे। आगे चलकर आपको पता लगता है जब बुद्धिज्म फ्लोरिश जो होता है तो बौद्ध धर्म के हमें तीन इंपॉर्टेंट आर्किटेक्चर्स दिखाई देते हैं, आर्ट एंड कल्चर में आप इसे पढ़ेंगे। एक जिसे आप बोलते हैं स्तूपा, सेकंड वन जिसे आप बोलते हैं चैत्या, एंड द थर्ड वन जिसे आप बोलते हैं विहार। स्तूपा बेसिकली क्या होता था, जो रेलिक्स होते थे महात्मा बुद्ध के, जो उनके शारीरिक अवशेष हुआ करते थे, या फिर आगे चल के बोधिसत्व। अब बोधिसत्व क्या, बिल्कुल भी डरना नहीं है, कुछ नहीं आता है, बस चुप से सुनो, आगे सब हम पढ़ेंगे। ऐसे बौद्ध संन्यासी जो अपना मोक्ष रोककर आपके मोक्ष के लिए बैठे हुए हैं, आपको मोक्ष दिलाने के लिए, उन्हें बोधिसत्व। तो महात्मा बुद्ध या बोधिसत्व के जो अवशेष होते थे उनको एक डब्बे में बंद करके प्रॉपर एक वो बनाया जाता था, गुंबद नुमा स्ट्रक्चर, हर्मिका, उसके ऊपर उसको रखा जाता था। बाद में इसमें नई नई चीजें जोड़ी गई, अभी एक डेवलप आर्किटेक्चर का फॉर्म दिखाई देता है स्तूपा के रूप में, ठीक है। तो ये जो स्तूप थे, इन स्तूपों पर भी जो वेदिकाएं बनाई जाती हैं उस पर भी काफी कुछ हमें लिखा हुआ मिलता है, उसको भी क्या बोलते हैं, इंस्क्रिप्शन। आज भी मिल जाएगा। अब आप कभी जाइएगा किसी आ, स्तूपा बुद्धिस्ट क्षेत्र में और वहां पर स्तूपा अगर आपको देखने को मिलता है तो देखिए कहीं कुछ लिखा हुआ है क्या, तो आप समझ जाना ये क्या है, इंस्क्रिप्शन है, ठीक है। चट्टानों पे लिखा हुआ मिलता है, कई जगह पर हम देखते हैं कि जो चट्टान है उस पर भी लिखा हुआ मिलता है। रैंडम ताम्रपत्र पत्र मेटल पर, तभी ये बच गया है। तांबे की जो पतली पतली शीट्स होती थी उस पर गुदवा दिया जाता था, उस पर लिखवा दिया जाता था। यहाँ पर आई थिंक होगा भी, ये देखिए ये इस तरह से तांबे के पत्तों पर लिखवा दिया जाता था, मंदिर की दीवारों पर लिखवा दिया जाता था। स्पेशली अगर आप साउथ इंडिया जाते हैं कभी, वहां पर टेम्पल आर्किटेक्चर के बारे में आपको पता है, आर्ट एंड कल्चर में भी हम डिस्कस करेंगे, तो वहां पर आपको पता लगता है कि मंदिरों पर काफी कुछ उत्कीर्णित कराया गया है। आ, अगर आप जाते हैं कभी भी दक्षिण भारत में तो काफी कुछ वहां पर उकेरा गया है, ईंटों पर, मूर्तियों पर। तो ये कुछ ऐसी जगह है जहां पर हमें ये कुछ लिखा हुआ मिलता है और इसे ही आप इंस्क्रिप्शन कहते हैं। समझ में आ गया है? इंस्क्रिप्शन का मतलब है पत्थर पर लिखा हो सकता है, मंदिर पे लिखा हो सकता है, स्तूप पे लिखा हो सकता है, मूर्ति पे लिखा हो सकता है, किसी आ, और क्या बच गया हमारा, तांबे के पत्ते पर लिखा हो सकता है, इन कहीं भी जगह पर लिखा हो सकता है, उसको हम इंस्क्रिप्शन कहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर थोड़ा सा इंस्क्रिप्शन का इतिहास बता रहा है। पहले बोल रहा है कि हमारे पूरे भारत देश में जो शुरुआत में अभिलेख थे भारत में, वो कहां पर मिलते थे? तो इनिशियली ये सब तो देखो ये आर्किटेक्चर बाद में डेवलप हुआ ना, स्तूपा बहुत बाद में आएंगे, जो टेम्पल का आर्किटेक्चर बहुत बाद में डेवलप हुआ। इनिशियली तो क्या चट्टाने थी, तो सबसे सिंपल फॉर्म होगा चट्टान या तांबा जो मेटल था वो यूज किया जा सकता था। तो देश में इनिशियली जो हमें इंस्क्रिप्शन है वो पत्थरों पर खुदे हुए मिलते थे, लेकिन ईसा की आरंभिक शतकों में यह काम ताम्रपत्रों पर आरंभ हुआ। तो पहले पत्थरों पर होता था और बाद में बोल रहा है कि जैसे ही आपका फर्स्ट सेंचुरी एडी के आसपास हमें दिखाई देता है कि ये तांबे के पत्ते यानी कि जो कॉपर की शीट्स होती थी उस पर इस तरह से लिखवा के रख दिया जाता था। काफी सारे हमें ऐसे मिलते हैं, ठीक है। फिर बोल रहा है कि अगर दक्षिण भारत में जाए तो दक्षिण भारत में इस तरह के बड़े लेवल पर इंस्क्रिप्शन हमें मंदिर के दीवारों पर भारी संख्या में मिलते हैं, ठीक है। तो आप समझ पा रहे हैं, अभी तो आपने ये समझ लिया ना कि इंस्क्रिप्शन है क्या, कहाँ कहाँ मिल रहा है और इनिशियली कहाँ पर मिलता था, चट्टानों पे, बाद में ताम्रपत्रों पे, दक्षिण भारत में मंदिरों पे मिल रहा है। अब इसका यूज कैसे किया हमारे हिस्टोरियंस ने एज अ आर्कियोलॉजिकल एविडेंस, इसका हमने प्रयोग कैसे किया, ठीक है। आरंभिक अभिलेख प्राकृत भाषा में थे, तो इनिशियली जो हमारे हिस्टोरियंस को आर्कियोलॉजिकल एविडेंस के रूप में ये आ, क्या मिलता है, इंस्क्रिप्शन मिलता है। तो ये इंस्क्रिप्शन इनिशियली हमें कौन सी भाषा में दिखाई देते हैं, प्राकृत भाषा में दिखाई देते हैं, ठीक है। प्राकृत भाषा किसके समय में हमें पता लगती है, तो आपको पता है वो जो महात्मा बुद्ध जी का टाइम पीरियड था, जैनिज्म का जो टाइम पीरियड था, वहां पे प्राकृत पाली ये सब चल रही थी और उन्हीं के पैरेलल हमें आगे मौर्यन एम्पायर दिखाई देता है।
तो आरंभिक जो अभिलेख थे ईसा पूर्व तीसरी सदी में, मतलब थर्ड सेंचुरी बीसी के आसपास, आप मान सकते हैं अशोका का जो टाइम पीरियड है उसके आसपास की बात कर रहे हैं। तो अशोका के टाइम पीरियड के आसपास जितने भी हमें इंस्क्रिप्शन मिलते हैं वो बेसिकली कैसी लैंग्वेज में होते थे, प्राकृत भाषा में होते थे। अब भाषा वो जो बोली जाती है, लिपि वो जो लिखी जाती है, बोल रही हूँ हिंदी भाषा, लिखा क्या है देवनागरी स्क्रिप्ट। इसी तरह अशोका के इंस्क्रिप्शन पूरे इंडिया में डिस्ट्रीब्यूटेड थे, इवन इंडियन सब कॉन्टिनेंट, यहाँ तक आप पहुंच जाओ, आ, आ, ये पाकिस्तान अफगानिस्तान वाला रीजन, सुदूर दक्षिण का केरल और नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट को छोड़ दो तो पूरे इंडिया में अशोक के इंस्क्रिप्शन दिखाई देते हैं प्राकृत भाषा में, लेकिन स्क्रिप्ट अलग थी। यहाँ पर जो इंडिया का पार्ट है नदन वाला, यहाँ पर हमें ब्राह्मी स्क्रिप्ट दिखाई देती है और नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में खरोष्ठी अरामाइक स्क्रिप्ट दिखती है। तो बस यही बोल रहा है कि आरंभिक जो अभिलेख हमें मिलते हैं ना, आ, उसकी भाषा क्या थी, प्राकृत भाषा थी। थर्ड सेंचुरी बीसी के आसपास अशोका के टाइम पीरियड प्राकृत भाषा में इंस्क्रिप्शन मिलते हैं। वहीं सेकेंड सेंचुरी एडी में संस्कृत भाषा में अभिलेख मिलने लगते हैं। अब ये देखो, ये चेंज को दिखा रहा है। हमारे जो हिस्टोरियंस थे, जब उन्होंने इन इंस्क्रिप्शन को अच्छे से स्टडी किया तो उन्हें पता लगा कि जो थर्ड सेंचुरी बीसी यानी जीरो के 300 साल पहले, जीरो है इसके 300 साल पहले बोल रहा है कि जो इंस्क्रिप्शन इंस्क्रिप्शन मिल रहे हैं वो कौन सी भाषा में मिल रहे हैं, प्राकृत भाषा में मिल रहे हैं। लेकिन बोल रहा है कि सेकेंड सेंचुरी एडी के बाद से आपको कौन सी भाषा में इंस्क्रिप्शन मिलते हैं, संस्कृत भाषा में। यानी इसको पढ़ के क्या पता लगा कि भाषा में क्या परिवर्तन हो रहा है, कि भारत में अब प्राकृत की जगह धीरे धीरे किसका प्रभाव बढ़ रहा है, संस्कृत का प्रभाव बढ़ते हुए दिखाई दे रहा है, ठीक है। और चौथी से पांचवी सदी यानी फोर्थ से फिफ्थ सेंचुरी एडी तक तो बड़े लेवल पर संस्कृत के इंस्क्रिप्शन का प्रयोग होने लगा। तो इनिशियली प्राकृत में इंस्क्रिप्शन मिलते हैं, आगे चल के संस्कृत में, मतलब एडी के आसपास प्राकृत और जैसे सॉरी बीसी के आसपास प्राकृत, और जब अब एडी में जाते हैं तो हमें संस्कृत में इंस्क्रिप्शन मिलते हैं, क्योंकि संस्कृत का महत्व बढ़ने लग जाता है सातवाहन गुप्तास के टाइम पीरियड में। ओके, आगे बोल रहे हैं यहाँ पे मौर्य मौर्योत्तर गुप्त काल के अधिकांश अभिलेख जो होते हैं उनका हमें पता लगा है संकलन हो चुका है। यानी कि जो मौर्यंस का टाइम पीरियड था, फिर पोस्ट मौर्यन आए, फिर गुप्ताज आए, इनके टाइम पीरियड में जितने भी इंस्क्रिप्शन थे ज्यादातर जो है वो संकलित किए जा चुके हैं। लेकिन पोस्ट गुप्ता टाइम पीरियड के, यानी वो जो पुष्यभूति डायनेस्टी थी, फर्स्ट लेक्चर में मैंने इंट्रोडक्शन दिया था, तो पुष्यभूति डायनेस्टी के आसपास का जो टाइम पीरियड है जिसे आप पोस्ट गुप्ता पीरियड भी कह रहे हैं, उनके अभिलेख जो है अभी भी प्रॉपर रूप से संकलित नहीं किए गए। मतलब इंस्क्रिप्शन मिले हैं लेकिन उसको प्रॉपरली जो है संकलित नहीं किया गया, प्रॉपर उसको लिखा नहीं गया है कि भाई ये ये है, इसमें ये ये चीजें बता रहा है, ठीक है। इसी के पैरेलल अगर हम दक्षिण भारत की बात करें तो दक्षिण भारत में भी हमें काफी सारे इंस्क्रिप्शन मिले और काफी सारे इंस्क्रिप्शंस को संकलित किया है, फिर भी ऐसे एविडेंसेस मिले कि पचास हजार से भी ज्यादा इंस्क्रिप्शन अभी प्रकाशित ही नहीं हुए दक्षिण भारत में। इतना काम अभी है जो मिला मिलाया है, इसको प्रकाशित करने में, इसको संकलित करने में अभी इतना समय लग रहा है, ठीक है। तो अगर पूरे इंडिया के कंटेक्स्ट में बात करें, पैन इंडिया लेवल पर, तो हमें पता लगता है कि जो मौर्यन, पोस्ट मौर्यन और गुप्तास के टाइम पीरियड के इंस्क्रिप्शन आ चुके हैं, ज्यादातर गुप्तोत्तर और दक्षिण भारत के जो इंस्क्रिप्शन है वो अभी भी वेट कर रहे हैं, मतलब काफी कुछ अभी आने बाकी है, ठीक है। अब यहाँ पर थोड़ा सा डिटेल में जाते हैं। पहले इंस्क्रिप्शन की लैंग्वेज बता दी कि इनिशियली प्राकृत, बाद में संस्कृत, किस किस का संकलन हुआ है, कौन अभी पेंडिंग पड़ा है। अब आ जाता है थोड़ा ये इंस्क्रिप्शन पहली बार हमें कहां से दिखाई देता है। तो मैंने आपको बोला कि स्टोन एज या पाषाण काल, ये तो लिखना ही नहीं जानते थे ना, तो यहाँ पर तो इंस्क्रिप्शन का मतलब ही नहीं है। सबसे पहले जो लिपि भारत में दिखाई देती वो कब, इंडस वैली सिविलाइजेशन में, जिसको आप पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट या भावचित्रात्मक लिपि कह रहे हैं, लेकिन ये पढ़ा ही नहीं गया है। इंटरेस्टिंग चीज क्या है, अभी तक पढ़ा ही नहीं जा सका है, एफर्ट यहाँ पर लगा रहे हैं। तो हड़प्पा संस्कृति के अभिलेख जो भावचित्रात्मक लिपि में है, ये देखिए इंस्क्रिप्शन यहाँ पे आपको दिख रहा है, मतलब ये लोग पिक्चर्स के फॉर्म में लिखते थे, अभी तक पढ़े ही नहीं गए हैं, ठीक है। तो सबसे पहला जो हमें इंस्क्रिप्शन पढ़ते हुए दिखाई देता है वो कौन था, अशोका के इंस्क्रिप्शन। और अशोका के इंस्क्रिप्शन भी कब पढ़ते हैं, 1837 में, यानी जब ब्रिटिश इंडिया में आ चुके थे, ट्रेड कर रहे थे, वन बाय वन जगह को वन बाय वन ऑक्यूपाई कर रहे थे। आपको पता है 1757, फिर sixty four battle of Plassey, battle of Buxar, उसके बाद से उन्होंने बंगाल को कैप्चर कर लिया था। तो वहां से ब्रिटिश जो है डोमिनेंस बढ़ने लग गया। 1813 के बाद से और ज्यादा उनका प्रभाव बढ़ा। 1833 तक तो काफी सारे रीजन्स को उन्होंने अपने कंट्रोल में कर लिया था। तो इसी समय हमें पता लगता है कि जेम्स प्रिंसेप ने सबसे पहली बार सफलता पाई थी अशोक के अभिलेख को पढ़ने में, और यहाँ पर जैसे ही इसको पढ़ा उसके बाद से द्वार खुल गए इस इंस्क्रिप्शन की सहायता से हिस्ट्री को लिखने के। ओके, यहाँ पर बस इसी के बारे में ही कुछ चीजें बताई गई हैं, ठीक है। आगे इंस्क्रिप्शंस के टाइप कितने होते हैं थोड़ा सा जान लेते हैं क्विकली, कितने प्रकार के हमें इंस्क्रिप्शन दिखाई दे, मतलब आ, किस किस तरह के इंस्क्रिप्शन थे। इंस्क्रिप्शन के टाइप या अभिलेखों के प्रकार का क्या मतलब है? अभिलेखों का प्रकार का मतलब है कि बोलना क्या चाहता है वो, वो क्या कहना चाहता है, इसके आधार पे आप बोल रहे हो इस टाइप का अभिलेख, इस टाइप का अभिलेख और इस टाइप का अभिलेख। ओके, तो अभिलेखों के प्रकार में यहाँ पर बस यही बात बता रहे हैं कि कुछ ऐसे अभिलेख थे जिसमें अधिकारी और जनता के लिए जारी किए गए सामाजिक, धार्मिक और प्रशासनिक राज्यादेश और सूचनाएं थे। जैस, जैसे अब मैं हड़प्पन की तो बात ही नहीं करूंगी क्योंकि उसे पढ़ा ही नहीं गया है। इसके बाद हमें इंस्क्रिप्शन कहाँ दिखाई दे रहा है, बड़े लेवल पर अशोका के टाइम पीरियड में, मौर्यंस के टाइम पीरियड में हमें दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो जो अशोका के इंस्क्रिप्शन थे ना, यहाँ पर हम ज्यादातर देखते हैं उन अभिलेखों में, उन शिलालेखों में क्या थे, वहां के जो भी अधिकारी थे उनके लिए। अब अशोक का एम्पायर बहुत बड़ा था, ओके, इवन अशोका का जितना बड़ा एम्पायर दोबारा कभी बना ही नहीं, कहा जाता है ऐसा गुप्तास के टाइम पीरियड में, लेकिन वो भी नॉर्थ तक ही था, साउथ में इतना एक्सपांशन उसका नहीं हुआ था। तो इतने बड़े रीजन पर राजा अपनी बात कैसे पहुंच पाए, है ना? फेसबुक नहीं, व्हाट्सएप नहीं, सोशल मीडिया नहीं, समझ पा रहे हो, ट्रेन नहीं, अब अब फ्लाइट वाला सिस्टम नहीं, तो क्या था? यहाँ पर बैठा है पाटलिपुत्र में, बाकी जगह पे कैसे मैनेज करेगा? डेफिनेटली उसके प्रशासन के अधिकारी थे, लोकल लेवल पर एडमिनिस्ट्रेटर्स हुआ करते थे, लेकिन फिर भी अपनी बातों को वहां तक पहुंचाने के लिए अशोका ने इंस्क्रिप्शंस का यूज किया था। ओके, तो ज्यादातर जो उसके अभिलेख होते हैं ना, वो क्या किस पर हमें दिखाई देते कि उन अभिलेखों में अधिकारियों के लिए आदेश हुआ करते थे कि अधिकारियों को इस तरीके की सामाजिक, धार्मिक, राजनीतिक व्यवस्था अपनानी चाहिए। जनता के लिए आदेश होते थे अशोका के कि भाई मैं अपनी जनता को ये मानता हूं, मैं अपनी जनता को ये आदेश देता हूं, मैं उनसे ये एक्सपेक्टेशंस रखता हूं, इस तरह का बिहेवियर करे, माता पिता का आदर करे, बहुत सारी चीजें, वो सब हम जब चैप्टर में आएंगे तब हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। अब दूसरे टाइप का इंस्क्रिप्शन कैसा था? आनुष्ठानिक अभिलेख, नाम से ही पता लग रहा है, है ना, थोड़ा सा ये परलौकिक की बात करेगा। अनुष्ठानिक अभिलेख जो किससे जुड़े हुए थे? बौद्ध धर्म, जैन धर्म, वैष्णव, शैव, ये सब जो हमें संप्रदाय दिखाई देते हैं, इन्होंने जो अभिलेख निकाले थे उसको हम अनुष्ठानिक अभिलेख कहते हैं, जो बेसिकली उनके आर्किटेक्चर्स हुआ करते थे उन धर्मों से जुड़े हुए, जैसे स्तूपा है, चैत्य है, विहार है, मंदिर है, गुफाएं हैं, इन सब में गुदवाए जाते थे, उनको बोला जाता था अनुष्ठानिक अभिलेख, जो उनके धर्म से जुड़ी हुई बातें बताते थे। तीसरी कैटेगरी में प्रशस्तियां आती थी। प्रशस्तियां, प्रशस्तियां मतलब तारीफें किया जाता था, और ये प्रशस्तियां इसमें बहुत फेमस है प्रयाग प्रशस्ति इंस्क्रिप्शन। बेसिकली ये प्रशस्तियां किसके द्वारा लिखवाई जाती थी? तो राजा के ही दरबार में राजा बहुत सारे लोगों को संरक्षण दिया करता था जो स्कॉलर्स हुआ करते थे अलग अलग क्षेत्रों में, और ऐसे ही राजा के दरबार का कवि जब राजा के बारे में तारीफें लिखे तो उसको क्या बोला जाता? प्रशस्तियां। तो कुछ ऐसे इंस्क्रिप्शन थे जो तारीफ के फॉर्म में लिखे जाते थे। तो यहाँ पर ये बोल रहे हैं थर्ड कैटेगरी में हमें प्रशस्तियां दिखाई देती हैं, जिसमें राजा या जो वॉर्स को जीतते थे उनके गुणों का, उनकी कीर्तियों का बखान किया जाता था। भाई बिल्कुल प्रयाग प्रशस्ति इंस्क्रिप्शन में बता दिया गया कि किस तरह से इसने नॉर्थ में इन्वेड किया, साउथ में इन्वेड किया, सबको हरा दिया था, आर्यव्रत, दक्षिणाव्रत, ये सारी चीजें हमें दिखाई देती हैं। तो बस कुछ ऐसे भी इंस्क्रिप्शन होते हैं जो राजाओं की तारीफ पर लिखे जाते थे उनके प्रशंसकों के द्वारा, उनके कोर्ट पोएट के द्वारा, ठीक है। इसके अलावा देखो वैसे तो मेजर ये हमें तीन कैटेगरीज दिखाई देती है, एक जिसमें राजा के आदेश वगैरह थे प्रशासनिक अधिकारियों के लिए, एक जो धर्म से जुड़े हुए थे, एक जो तारीफ वाले थे। इसके अलावा छोटे मोटे इंस्क्रिप्शन थे, जैसे आज आप देखते होंगे रोड बन जाती है तो वहां पे <laughs> लिखवा दिया जाता है शिला पे कि भैया फलाना के इसमें ये रोड बनाई है या फलाना इस विधायक ने रोड बनवाया है, इन्होंने ये यहाँ पे छत्तीस पेड़ लगाए हैं, ऐसा किया जाता है। बस वही है इंस्क्रिप्शन, ठीक है। बाद में हमारी अगली की अगली जनरेशन पढ़ेगी, अच्छा वो बना कर गए थे। तो बस यहाँ पर यही है। इसके अतिरिक्त इस तरह के जो आज वाले मैं बता रही हूँ छोटे छोटे इंस्क्रिप्शन मिलते हैं, जैसे दान पात्र वगैरह पे राजा, शिल्पी, व्यापारी के धर्मार्थ हो गए, पैसा मवेशी, सॉरी क्या बोल रहे, पैसा, मवेशी, भूमि आदि के दान अभिलेखित है कि भाई राजा ने कुछ दान दिया वो लिखा हुआ है, शिल्पी हो गए, व्यापारी हो गए, वो दान देते थे, धार्मिक कोई कार्य करते थे, उन सब के बारे में छोटे छोटे इंस्क्रिप्शंस में लिखा हुआ जो बताता था क्या चल रहा है। अब आप इसको अवॉइड मत करना, बहुत काम का था। इसने बताया कब क्या दान की प्रक्रिया चल रही है, तो क्या दान दिया जा रहा है, इससे भी पता लगता है इकोनॉमी में किसका ज्यादा रोल है। मतलब एंशिएंट टाइम पीरियड में आपने सुना वैदिक टाइम पीरियड में गौदान दी जाती थी। इवन इंडियन सोसाइटी में स्पेशली जो हिंदू फैमिली से बिलोंग करते हैं, तो हमारे जो हिंदू फैमिली से होंगे, जैसे मैं हूँ, तो मुझे पता लगता है ऐसा कि भाई गाय दान वगैरह दिया जाता है जब किसी की तबीयत ठीक नहीं होती है, लगता है कि भाई अंतिम पड़ाव पे है अपने। कहाँ से आया? वैदिक टाइम पीरियड से। क्यों भाई गौदान क्यों? भाई गाँव का, गाय का इंपॉर्टेंस था। वो जो अर्ली वैदिक टाइम पीरियड था, बेसिकली उनका इकोनॉमी का सोर्स क्या था? वो लोग चरवाहे वाला जीवन जीते थे, आ, एक जगह से दूसरी जगह मूव करते थे, उनके इकोनॉमी का मेन सोर्स गाय हुआ करती थी, गायों के लिए वो लोग युद्ध किया करते थे, तो उस समय से वो गौदान चल रहा है। बाद में भूदान आता है, है ना? आप देखते हैं सातवाहन या फिर गुप्तास के टाइम पीरियड में, क्यों? क्योंकि अब उनकी इकोनॉमी किस पर बेस्ड हो गई थी? एग्रीकल्चर बेस्ड इकोनॉमी हो गई थी। अब जमीन का महत्व हो गया था, भूमि का महत्व हो गया था। तो बेसिकली ये जो एविडेंसेस है ये भी हमें काफी कुछ बताते हैं सोसाइटी के बारे में, इकोनॉमी के बारे में। आगे राजाओं और सामंतों के भूदान अभिलेख, जिसने बहुत कुछ बताया है कि किस तरह से हमारी इकोनॉमी में किसका इंपॉर्टेंट रोल है। तो इंस्क्रिप्शंस जो है, इसकी लैंग्वेज हो गया, इंस्क्रिप्शंस के स्क्रिप्ट हो गया, इंस्क्रिप्शन हमें किस किस क्षेत्र में फैला हुआ मिल रहा है, मतलब अशोका के अभिलेख जहां तक मिले उसने बता दिया कि अशोका की टेरिटरी वहां तक है, क्योंकि भाई कोई राजा दूसरे राजा के यहाँ पर थोड़ी अपना शिलालेख गड़वा कर आ जाएगा, वो खड़वा देगा, है ना। तो काफी कुछ हमें इंस्क्रिप्शन से पता लगा है, यहाँ पर हमने उन सब के बारे में डिस्कस कर लिया। तो ये तो थे हमारे आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस। करते हैं एक बार क्विकली रिवाइज, बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है, साधारण सी बात है। हमने चालू किया था हमारे साक्ष्यों से, स्रोतों से, तो हमने डिस्कस करा था कि Ancient History के बारे में दो ही स्रोत हैं। पहले हमने किसके बारे में जाना? पुरातात्विक स्रोत के बारे में जाना। पुरातात्विक स्रोत जो भी आपके टीले वगैरह उनकी खुदाई करने से मिलता है। तो हमने देखा भैया ये टीले क्या है, तो आपने देखा टीला जो जमीन के ऊपर उभरानुमा आकृति उसको हम टीला कह रहे हैं। जब हमने खुदाई करी तो टीले में हमें तीन प्रकार की संस्कृति मिली, एकल संस्कृति, मुख्य संस्कृति, बहु संस्कृति। फिर हमने देखा टीले को भी दो तरह से खोद रहे हैं, एक अनुलंब खुदाई, जल्दी जल्दी कम पैसों में ज्यादा जानकारी मिलनी है तो अनुलंब खुदाई हो गई। क्षैतिज खुदाई, पैसा ज्यादा है सरकार के पास में और डिटेल में जानकारी चाहिए तो क्षैतिज खुदाई कर डाली, ठीक है। फिर हम टीले से आगे बढ़े, हमने देखा जो यहाँ पे मिला उसके बारे में हमें कैसे पता लगा, तो हम देख रहे हैं कार्बन डेटिंग कर रहे हैं, धातु का परीक्षण कर रहे हैं, हड्डियों का परीक्षण कर रहे हैं, परागकण का परीक्षण कर रहे हैं। इन सारे साइंटिफिक तरीके से हम इन वस्तुओं का एज, इनका टाइम पीरियड, ये सब डिसाइड कर रहे हैं। तो ये तो था सारा जानकारी वाली बात। अब हमने देखा कौन से पुरातात्विक स्रोत हैं जिस पर हम ज्यादा रिलाई हो रहे हैं हमारे Ancient History को लिखने में। तो हमारे दो तरह के इस तरह के पुरातात्विक स्रोत मिलते हैं। एक जिसको बोल रहा है हमारा कॉइन्स, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अभी बोलेगा कॉइन्स का रोल तो सीधे बिल्कुल छाप कर आ जाना कि कॉइन्स का कितना ज्यादा इंपॉर्टेंस था। कॉइन्स ने बताया हमारी इकोनॉमी के बारे में, हमारी सोसाइटी के बारे में, राजाओं के वंशावली के बारे में, उनके रिलीजन के बारे में, काफी कुछ बताता है कॉइन्स। फिर हम देखते हैं इंस्क्रिप्शन। इंस्क्रिप्शन का भी कुछ ऐसा ही रोल है। इंस्क्रिप्शन से हमें क्या पता लगता है कि राजा अपने लोगों के प्रति क्या भाव रखता था, राजा की टेरिटरी उसके इंस्क्रिप्शन जहां जहां पर मिल रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा इंस्क्रिप्शन से हमें पता लगता है कि सामाजिक व्यवस्था क्या थी, धार्मिक व्यवस्था क्या थी, जैसे जैसे आप उसे पढ़ पाते हैं इन सब चीज़ों के बारे में जानकारी मिल पाती है। इंस्क्रिप्शन क्योंकि लिखा हुआ है तो इससे भाषा का भी प्रभाव पता लगता है कि इस समय इस भाषा का प्रभाव था, इस समय इस भाषा का प्रभाव था, समझ पा रहे हैं। यहाँ तक आई होप सभी स्टूडेंट्स को क्लियर हो गया होगा, नहीं हुआ तो प्लीज एक बार और वीडियो को देखिएगा, कोई डाउट होगा यही है पूछ लीजिएगा, ठीक है। अब आ जाते हैं साहित्यिक स्रोतों पर। साहित्यिक स्रोत क्या होते हैं, जो भी लिखा हुआ जिसको हम पढ़ पा रहे हैं, ठीक है। तो साहित्यिक स्रोत जो है इसको भी हम अलग अलग कैटेगरीज में डिवाइड करेंगे। पहले जान पाते हैं, पहले जान लेते हैं क्या है साहित्यिक स्रोत। तो हमें पता लगता है जब Ancient History के बारे में पढ़ते हैं कि प्राचीन भारत के लोग जो है ना वो काफी पहले से आ, लिपि की जानकारी उनके पास थी, यानी प्राचीन भारत के लोग काफी लंबे समय से लिखना जानते थे। इवन जो हिस्टोरियंस का कहना है 2500 बीसी से, तो अब आप बोलोगे ये तो हमें भी पता है, कैसे पता है, अभी तो हमने डिस्कस किया था। इंडस वैली सिविलाइजेशन अप्रॉक्स माना जाता है 2700 बीसी से लेके 1750 बीसी तक, इसका पीक टाइम पीरियड जो है वो 2500 बीसी से माना जाता है। तो इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोग लिखना जानते थे, है ना। तो बोल रहा है कि आ, हमें पता लगता है कि लिपि का ज्ञान प्राचीन भारत में लगभग 2500 ईसा पूर्व से था, परंतु हमारी प्राचीनतम उपलब्ध पांडुलिपियां ईसा से चौथी सदी के पहले की नहीं है। अब ये ध्यान रखो, पांडुलिपियां मतलब लिखित साक्ष्य की बात कर रहे हैं। अब जो इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोग थे वो तो आ, उनके तो वो मिल रहे हैं ना, हमें मुहर मिल रही है, सील्स मिल रही है, ठीक है। अब लिखना मतलब जैसे कि कोई किताब लिखना, कुछ लिखा हो, किसी भी किताब का मतलब किसी भी चीज पे भोजपत्र हो गया, ताम्रपत्र हो गया, प्रॉपरली उसको लिखना मतलब एक बुक का रूप देना। तो वो बोल रहा है कि लिखना तो हम 2500 बीसी से जानते थे, लेकिन आज के कंटेक्स्ट में अगर हम बात करें कि सबसे पुराना जो एविडेंस आपके पास में बचा हुआ है वो ओरिजिनल तो होगा नहीं, ओरिजिनल तो अब तक बचा नहीं है, तो उसी का जो अलग अलग फॉर्म आगे हमें दिखाई दे, तो बोल रहा है सबसे पुरानी जो पांडुलिपि हमें दिखाई देती है वो चौथी सदी ईस्वी से पहले की नहीं है। आप इमेजिन करिए, ये बोल रहा है बीसी नहीं, जीरो पे आ जाओ, जीरो के बाद आ जाओ, फोर्थ सेंचुरी एडी की बात कर रहा है कि जो सबसे पुरानी लिपि है, सॉरी सॉरी सबसे पुरानी पांडुलिपि है, लिखा हुआ जो हमें साहित्य दिखाई दे रहा है वो चौथी सदी ईस्वी से पहले की नहीं है, ठीक है। इसके पहले लिखा गया ओरिजिनल फॉर्म उसका नहीं बचा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, भारत में उन दिनों मुद्रण कला का आविष्कार हुआ नहीं, हुआ नहीं था, मतलब वो आ, ऐसा आ, क्या बोलते हैं प्रिंटिंग प्रेस वाला सिस्टम तो था नहीं, ठीक है। तथा ये पांडुलिपियां भोजपत्र और तालपत्रों पर लिखी जाती थी और इनका बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस होता था, बहुत वैल्यूएबल थी, लेकिन उतने पुराने समय का बचा रहना थोड़ा सा डिफिकल्ट था, ठीक है। अब बहुत सारे आपको साहित्यिक साक्ष्य मिलते हैं, इन साहित्यिक साक्ष्य को हमें अलग-अलग कैटेगरीज में डिवाइड करना है। सबसे पहला जो हमें साहित्यिक साक्ष्य दिखाई देता है मोस्ट इंपॉर्टेंट बड़े लेवल पर, वो कौन सा है? धार्मिक साहित्य है। धार्मिक साहित्य यहाँ से इसलिए क्योंकि आपको पता है ना इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में, सॉरी वैदिक एज के बारे में सभी ने पढ़ा है, और वैदिक कल्चर में हमें क्या दिखाई देता है कि बड़े बड़े ग्रंथ आते हैं, वैदिक साहित्य, ब्राह्मण, अरण्यक, उपनिषद, ये सब दिखते हैं। तो सबसे पहला जो हमें एविडेंस दिखाई देता है, देखो स्टोन एज है, स्टोन के बाद इंडस वैली और उसके बाद से वैदिक आता है। ये तो लिखना जानते नहीं थे, इनका जो है आ, आपको पता है पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट, वो भी आ, कोई किताब नहीं लिख रहे, ये मोहरों पर मिल रहा है। वैदिक एज में प्रॉपरली जो है मौखिक चलता है ये, आगे जा, जाके इनका भी सिक्स सेंचुरी बीसी के आसपास हमें दिखाई देता है, ये लोग भी लिखना स्टार्ट करते हैं, ठीक है, मतलब संकलन लेट से चालू हुआ। तो धार्मिक साहित्य जो है वो हमें यहीं से दिखाई देता है, बौद्ध काल से आप बोल सकते हैं। अधिकांश प्राचीन ग्रंथ धार्मिक विषयों पर है। इनिशियली जो हमें लिटरेरी सोर्सेज मिलते हैं वो सारे के सारे किस तरह पर थे, धार्मिक ग्रंथ ही है। इनिशियली जो हमें लिखा हुआ मिलता है ग्रंथ के फॉर्म में वो धार्मिक ग्रंथ थे, ठीक है। इसमें वेद आता है, रामायण है, महाभारत है, पुराण है, जैन, बौद्ध ग्रंथ, ये सारे सम्मिलित हो गए। तो धार्मिक ग्रंथ हमें मिलते हैं सिक्स सेंचुरी बीसी के बाद। आप मान लो जो भी आपका है, वेद हो गया, महाभारत है, रामायण है, बौद्ध, जैन, पुराण, ये सारे जो हैं इनसे संबंधित जितने भी ग्रंथ हैं ये इनिशियल हमारे लिटरेरी सोर्सेस थे और ये सब पूरी तरह से धर्म से जुड़े हुए थे। लेकिन धर्म से जुड़े होने के बावजूद भी अगर वेद में कुछ बात कही जा रही है, वो भले धर्म से जुड़ी हुई है, लेकिन उसमें जो जो दिखाया जाएगा वो तो उसी समय का समाज होगा ना, वो उसी समय की अर्थव्यवस्था होगी। जैसे आज मैं किसी की कहानी लिखूं आज के समय में, तो उस कहानी में मैं ये लिखूंगी कि भाई वो फलाना जगह गया था, अपना फ़ोन लेकर गया था, लैपटॉप यूज़ करता था, वहाँ नौकरी करता था, तो आपको एक इमेजिनेशन तो हो पाएगा ना कि अच्छा वो टाइम पीरियड इतना डेवलप था, आप समझ पा रहे हैं। तो भले ये धार्मिक विषयों पर थे, लेकिन ये उस समय के समाज पर, उस समय की संस्कृति पर काफ़ी ज़्यादा प्रकाश डालते थे। तो इनिशियली हमने इन धार्मिक ग्रंथों का काफ़ी प्रयोग किया है, ठीक है, क्लियर हो गया। आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर क्या बोल रहा है, वैदिक साहित्य। वन बाय वन इन धार्मिक साहित्यों को पढ़ते हैं। सबसे पहले वैदिक पढ़ते हैं, फिर आगे पढ़ेंगे रामायण महाभारत हो गया, फिर हमारा बौद्ध और जैन ग्रंथ हो गया। क्विकली देखते हैं। वैदिक साहित्य में ऋग्वेद इनिशियल वैदिक लिटरेचर है, 1500 से 1000 बीसी के आसपास हमें इसका टाइम पीरियड दिखाई देता है। और इसके बाद से जो लेटर वैदिक हमें लिटरेरी सोर्सेज दिखाई देते हैं उसमें अथर्ववेद, यजुर्वेद, ब्राह्मण है, अरण्यक है, उपनिषद है, ये सब सम्मिलित है। और इनका काल माना जाता है हजार से लेके 500 ईसा पूर्व तक। तो आ, सबसे पहला जो हमें धार्मिक ग्रंथ या अर्ली वैदिक जो लिटरेचर है वो ऋग्वेद दिखाई देता है और फिर ये सारे लेटर वैदिक लिटरेचर हमें दिखाई देते हैं। क्लियर हो गया। ऋग्वेद की अगर हम बात करें तो ऋग्वेद जब हमने पढ़ा इस लिटरेरी सोर्सेज से हमें क्या पता लगा, तो इसमें बहुत सारे देवी देवताओं की स्तुति बताई गई है कि भाई ये ये श्लोक होते हैं जिनका प्रयोग करना चाहिए देवी देवताओं को प्रसन्न करने के लिए। तो देवताओं की संस्तुतियां तो है ही, लेकिन बोल रहे हैं कि जो बाद के वैदिक साहित्य हमें दिखाई देते हैं उसमें केवल देवताओं की संस्तुति या उनकी आराधना करनी है ये नहीं है, बल्कि उसमें कर्मकांड, इस तरीके से पूजा करना है, इस तरीके से वेदिका बनानी, इस तरह से ये करना है, समझ में आ गया। जादू टोना, पौराणिक आख्यान, ये सारी चीजें सम्मिलित है। इवन आगे चल के हमें वैदिक साहित्य जिसमें उपनिषद है उसमें दार्शनिक चिंतन भी मिलते हैं, ब्रह्म और आत्मा के मिलन। तो ये सब बता रहा है सोसाइटी में चेंजेस को।
नेक्स्ट, महाभारत रामायण की अगर हम बात करें तो महाभारत रामायण और प्रमुख पुराण जो हैं इनका अगर हम अंतिम रूप से संकलन माने, अंतिम रूप से संकलन का मतलब है स्टार्ट तो ये बीसी में हो चुका था, लेकिन जो फाइनल जो इसका रूप आज आप देखते हैं वो अंतिम संकलन हमें कब दिखाई देता है, 400 ईस्वी के आसपास दिखाई देता है, 400 एडी के आसपास दिखाई देता है। जब मैं आपको वैदिक लिटरेचर डिटेल से पढ़ाऊंगी तो बताएंगे कि किस तरह से महाभारत और रामायण जो है इनिशियली इसमें बहुत कम श्लोक थे, बाद में इसमें जोड़ेगा और जोड़ेगा और फाइनली जो है इसका रूप इस रूप में संकलित होकर हमें दिखाई देता है। क्लियर हो गया। तो जब आप महाभारत और रामायण पढ़ते हैं, जब आप पुराण पढ़ते हैं, तो आपको पता है इस टाइम पीरियड का है, तो जो महाभारत की स्टोरी होगी, जो उसकी सोसाइटी बताई जाएगी, वो एक्चुअली इस टाइम पीरियड को दिखा रही होगी। जो रामायण की स्टोरी बताई जा रही होगी वो इस टाइम पीरियड की सोसाइटी को दिखाएगी। आप समझ पा रहे हैं। तो भले ये कोई कहानी है, लेकिन वो कहानी जिस समय की है उस समय की सामाजिक व्यवस्था, अर्थव्यवस्था, धार्मिक व्यवस्था, उन पर प्रकाश डालता है। इवन वहां पे कौन सा राजा रूल करता था, कहीं ना कहीं वो सारी चीजें हमें पता लगती थी। तो हमने इन धार्मिक स्रोतों का प्रयोग किया है इतिहास को लिखने में। अब डिपेंड करता है इतिहासकार किस मात्रा में कितना कर रहे हैं, कितने आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस है जो इसकी पुष्टि करते हैं, उस बेसिस पे इसका यूज किया जाता था। वैदिक साहित्यों के बाद कर्मकांड साहित्यों की भरमार मिलती है, तो काफी सारे हमें वैदिक साहित्य मिलते हैं, जैसे हमने देखा ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, ब्राह्मण, अरण्यक, उपनिषद, महाभारत हो गए। आगे हमें रामायण, ये एपिक्स दोनों मिलते हैं, महाकाव्य। बोल रहे हैं कि इसके अलावा बहुत सारे कर्मकांडीय भी साहित्य मिलते हैं जो लेटर वैदिक टाइम पीरियड में हमें दिखाई देता है, जो स्पेशली समाज पर आधारित है। जैसा कि श्रौत सूत्र, इसमें सार्वजनिक यज्ञों के विधि विधान, राज्याभिषेक के समय लेने वाले कई आडंबरपूर्ण अनुष्ठान भी थे। ये बता रहा है श्रौत सूत्र को जब पढ़ते हैं कि भाई जब भी सार्वजनिक रूप से यज्ञ कराया जाएगा तो ये तरीका होगा यज्ञ कराने का। आज भी आप देखते होंगे बहुत सारे ऐसे रिचुअल्स होते हैं हिंदू फैमिलीज में या इंडियन कल्चर की अगर मैं बात करूं तो वहां पर आप देखते होंगे कि प्रॉपर एक सिस्टम होता है, ये करना है, इस तरीके से करना है, इस डायरेक्शन में करना है। तो बेसिकली वो क्या है, वो यही है कि इसमें बता रखा है यज्ञों के विधि विधान क्या होंगे और राजा का जब भी अभिषेक किया जाएगा, एज अ किंग उसको बिठाया जाएगा, उस समय के क्या क्या आडंबरपूर्ण अनुष्ठान होंगे वो यहाँ पर बताया गया। तो जब आप श्रौत सूत्र को पढ़ते हैं, अगर एग्जैक्ट भी नहीं माने तो काफी कुछ ये खाका तो खींचता होगा ना उस समय की सोसाइटी के बारे में, ठीक है। इसी तरह से गृह सूत्र है, गृह सूत्र में डिटेल से बता रखा है किसके बारे में, जन्म अनुष्ठान, यानी कि आपने देखा है जन्म के बाद से जो जन्म से रिलेटेड संस्कार कराए जाते हैं उसके बारे में, नामकरण हो गया, उपनयन, विवाह, श्राद्ध, ये सारी चीजें हमें दिखाई देती हैं इंडियन कल्चर में। तो बेसिकली इसके बारे में स्पेशल डिटेल से बता रखा है गृह सूत्र में। तो गृह सूत्र से हमें काफी सारी इंफॉर्मेशन मिलती है, कहाँ से ये इंट्रोड्यूस हुए ये पता लगता है, है ना, और क्या क्या चीजें अब तक हमारी इंडियन सोसाइटी में चली आ रही है, काफी कुछ पता लगता है। इसके अलावा सल्व सूत्र जो है ये यज्ञ वेदी के निर्माण के लिए विभिन्न प्रकार के मापों का विधान करता है। तो बोल रहे हैं कि जो सबसे पहले हमारे लिटरेरी सोर्सेज हमें जो हिस्टोरियंस को मिलते हैं ना, एक्चुअली ये लिटरेरी सोर्सेज जो है वो धर्म आधारित थे, सारे के सारे धर्म आधारित थे। इंडस वैली सिविलाइजेशन तक तो दिख नहीं रहा, वैदिक टाइम पीरियड का जो दिख रहा है धर्म आधारित, लेकिन ऐसा नहीं था कि धर्म आधारित है तो इसका यूज नहीं किया, उतनी ही मात्रा में पुरातात्विक साक्ष्यों के साथ प्रयोग करके संतुलित रूप से इसका यूज किया गया। अब इसमें इसने बात कर दी ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, सामवेद हो गया, दो एपिक्स की बात कर दी, पुराणों की बात कर दी, और इसके अलावा बोला कि ऐसा नहीं कि ये धार्मिक ग्रंथ है, बहुत सारे ऐसे कर्मकांडीय साहित्य भी मिलते हैं जो कि जो डे टू डे लाइफ में जो भी अनुष्ठान हो रहे हैं उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है। श्रौत सूत्र, गृह सूत्र, सल्व सूत्र, इनमें आई होप यहाँ तक सभी के क्लियर हो गया होगा। एक स्टेप और हम आगे बढ़ जाते हैं। अब आ जाते हैं जैन और बौद्ध धार्मिक ग्रंथ। जैसे हमें मिलता है वैदिक साहित्यों की भरमार, इसी वैदिक साहित्य के पैरेलल हमें बुद्धिज्म और जैनिज्म दिखाई देता है। हालांकि वैदिक टाइम पीरियड 1500 से 600, 600 के बाद हमें बुद्धिज्म दिखाई देता है, लेकिन जो वैदिक लिटरेचर है वो वहां नहीं, वैदिक लिटरेचर यहाँ संकलित किए गए थे जब बौद्ध काल चल रहा था, और बौद्ध लिटरेचर भी इसी के आसपास। तो आगे हमें जैन और बौद्ध ग्रंथ दिखाई देते हैं, वैदिक लिटरेचर के पैरेलल ही दिखाई देते हैं। जैन और बौद्ध दोनों ही धार्मिक ग्रंथ जो है ना वो ऐतिहासिक व्यक्तियों और घटनाओं का उल्लेख करते हैं। काफी कुछ हमें पता लगता था इससे, राजाओं के बारे में, कोई स्पेसिफिक एविडेंस सॉरी इंसिडेंट्स होता था तो उसके बारे में भी ये बताते थे, ठीक है। प्राचीनतम बौद्ध ग्रंथ, सबसे पहले ये बात कर रहा है बुद्धिस्ट टेक्स्ट की, बोल रहे सबसे प्राचीनतम जो बौद्ध ग्रंथ थे इनिशियली सबसे पहले जो बौद्ध धर्म के साहित्य निकाले जा रहे थे, तो जैसा कि महात्मा बुद्ध की बात करें, काफी कुछ जो है गांधी जी से मिलते जुलते थे। जैसे गांधी जी आए नेशनल मूवमेंट में, गांधी जी से मिलते जुलते नहीं बोलेंगे, ये गांधी जी इनसे मिलते जुलते थे। तो गांधी जी ने आपने देखा होगा नेशनल मूवमेंट के बारे में सभी को पता है, बैरिस्टर थे, लेकिन उसके बावजूद भी आ, कोट पैंट पहनने से आके भारत में क्या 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 पहनना चालू कर दिया था, धोती कुर्ता, इवन धोती धोती पहनते थे, ऊपर का जो आधा शरीर है वो नग्न रखने लग गए थे। क्यों? गांधी जी बहुत स्मार्ट पर्सनैलिटी थे, वो लोगों से अपने आप को कनेक्ट करना चाहते थे। मतलब आपने देखा भी होगा ना, ज्यादातर लोग उसी से अपने आप को कनेक्ट कर पाते हैं अंदर से, जिससे वो जुड़ पा रहा हो, उसका परिवेश, उसका खान पान, रहन सहन, पहनावा मिल रहा हो, इंटरनली वो उसी से कनेक्ट हो पाता है, ठीक है। गांधी जी ने उसका यूज किया, क्योंकि महात्मा बुद्ध भी यही करके गए थे। महात्मा बुद्ध जी भी आम लोगों से अपने आप को कनेक्ट करना चाहते थे और उन्होंने इसी वजह से आम लोगों की जो बोली भाषा उसको आ, उसमें अपने उपदेश देने, उसी को ज्यादा प्रधानता पर रखा। तो उस समय जो पाली है वो बोला जाता था, तो हमें दिखाई देता है कि इनिशियल जो बुद्धिस्ट टेक्स्ट थे ना वो पाली भाषा में ही दिखाई दिए। लेकिन आ, जो पोस्ट मौर्यन टाइम पीरियड था, कनिष्क कुषाण वंश का टाइम पीरियड था, ईसा पूर्व दूसरी सदी के बाद का जो टाइम पीरियड था, वहां पर हम देखते हैं ना कि जो बुद्धिज्म के फॉलोअर्स थे या जो राजा उनको पेट्रोन या संरक्षण दे रहे थे, वो खुद संस्कृत को भी संरक्षण दे रहे थे। तो लेटर जो हमें दिखाई देते, लेटर आ, आ, क्या बोलते हैं बाद के टाइम पीरियड के बुद्धिस्ट टेक्स्ट, उसमें हमें संस्कृत का प्रभाव ज्यादा दिखाई देता है, स्पेशली कनिष्क के टाइम पीरियड से, ठीक है। तो यहाँ पर यही बोल रहा है कि प्राचीनतम जो बौद्ध ग्रंथ है वो पाली भाषा में थे और प्राचीनतम बौद्ध ग्रंथ जो है वो हमें कब संकलित होते हुए दिखाई देते हैं, सेकेंड सेंचुरी बीसी, जीरो के 200 साल पहले की बात, कहाँ पर, श्रीलंका में। तो इनिशियली हमें दिखाई देता है यहाँ पर संकलित किए गए थे दीपवामसा, महावामसा, इस तरह के बुद्धिस्ट टेक्स्ट मिलते हैं। इन ग्रंथों में बुद्ध की, ये जो ग्रंथ थे इसमें महात्मा बुद्ध के पूर्व जन्म की कहानियां थी, बहुत सारे महात्मा बुद्ध के अवतार बताए गए थे और जो महात्मा बुद्ध के अवतार बताए गए थे वो बेसिकली स्टोरी थी उनकी कि उस जन्म में ये बने थे, एक एक तरह की हर एक कहानी थी, एक इंडिविजुअल की कहानी थी। अब जब कहानी होती है ना तो कहानी में जो भी चीजें चल रही होती है वो उसी टाइम पीरियड की बताई जाती है। तो उन कहानियों के द्वारा उस समय के समाज के बारे में, अर्थव्यवस्था के बारे में, राजनीतिक व्यवस्था के बारे में काफी सारी जानकारियां मिली, ठीक है। तथा पांचवी सदी ईसा पूर्व से दूसरी सदी ईस्वी की सारी जानकारी हमें मिल जाती है। इनिशियल जो बुद्धिस्ट टेक्स्ट होते हैं उसके समाज, उसकी अर्थव्यवस्था खुद निकालते हैं हिस्टोरियंस कितनी मात्रा में क्या निकालना है। वहीं अगर आप जैन ग्रंथों की बात करें तो पता लगती है कि इन्होंने प्राकृत भाषा को महत्व दिया था। ओके, प्राकृत भाषा में जैन ग्रंथों की रचना हुई थी और इसको कब संकलित किया गया था, छठी सदी ईस्वी में गुजरात का जो वल्लभी नामक स्थान था वहां पे संकलित किया गया था। तो अब आप सोचो सिक्स सेंचुरी एडी यानी कौन सा टाइम पीरियड आ गया, गुप्तास का टाइम पीरियड आ गया। तो कहीं ना कहीं ये उस समय संकलित किया जा रहा है, तो उस समय की सोसाइटी, इकोनॉमी का इस, इसमें कहीं ना कहीं प्रभाव हमें दिखाई देगा, ठीक है। तो इसके अलावा जो जैन ग्रंथ है पता लगता है कि इसमें बिहार, पूर्वी उत्तर प्रदेश, इनके इन इससे संबंधित बातें थी, तो इनके राजनीतिक पुनर्निर्माण में काफी ज्यादा इसने योगदान दिया था। तो जैन टेक्स्ट है, बुद्धिस्ट टेक्स्ट है, इससे हमें पता लग रहा है उस समय के लैंग्वेज के बारे में। जैन टेक्स्ट, बुद्धिस्ट टेक्स्ट किस टाइम पीरियड का है, सेकंड सेंचुरी बीसी का है तो उस समय के बारे में समाज अर्थव्यवस्था, सिक्स सेंचुरी एडी का है तो उस समय के बारे के सामाजिक अर्थव्यवस्था। ओके, आगे बढ़ जाते हैं लौकिक साहित्य। अब ये तो पहले था धार्मिक साहित्य। धार्मिक साहित्य में आपने सारी चीजें पढ़ ली, जो वैदिक साहित्य थे, जो हमारे दो एपिक्स थे, या फिर हमने बुद्धिज्म जैनिज्म के बारे में बोला, ये सारे धर्म से जुड़े हुए थे। लेकिन धर्म से जुड़े होने के बावजूद भी काफी कुछ हमारे सोसाइटी, इकोनॉमी, पॉलिटिकल सिस्टम, राजाओं के बारे में बताकर जा रहे, जिसको हमने पैरेलली कंपैरिजन करते हुए निकाल लिया। अब आ जाते हैं लौकिक साहित्य। लौकिक साहित्य के अंतर्गत विधि ग्रंथों को रखा जाता है। जैसे यहां पर बोल रहा है धर्मसूत्र 500 टू 200 बीसी के आसपास, स्मृतियां ईसा के आरंभिक छठी सदी के आसपास, ये बीसी के आसपास है, ये एडी के आसपास है। तो बोल रहा है कि ये जो चाहे धर्मसूत्र है चाहे स्मृतियां हैं, ये जो टीकाएं होती हैं, इनको मिला के धर्मशास्त्र कहा जाता है। और ये लौकिक साहित्य है, ये धार्मिक नहीं बल्कि ये समाज के बारे में स्पेशली बताती हैं। इसमें वर्ण व्यवस्था के बारे में, राजाओं के बारे में, पदाधिकारियों के बारे में कि इनके क्या-क्या कार्य होंगे, इनके क्या-क्या दायित्व होंगे। इसके अलावा संपत्ति, क्रय विक्रय, उत्तराधिकार, इन सबके नियम भी यहाँ पर बताए गए हैं। क्लियर हो गया, सभी के समझ में आ गया?
तो धार्मिक साहित्य तो है ही है, इसके पैरेलल हमें ये लौकिक साहित्य दिखाई देते हैं। और साथ ही साथ हमें बहुत सारे ऐसे लौकिक साहित्य में कई सारे ऐसे स्कॉलर्स थे जिन्होंने बुक्स लिखी थी, जैसे कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है कौटिल्य का अर्थशास्त्र। कौटिल्य ने ये बुक लिखी थी अर्थशास्त्र, सभी को पता है, मौर्यन एम्पायर से रिलेटेड थे। कौटिल्य तक्षशिला के एक बहुत महत्वपूर्ण विद्वान थे, स्कॉलर थे, जिन्होंने चंद्रगुप्त की मदद की थी मौर्यन एम्पायर को स्टैब्लिश करने में धनानंद को रिप्लेस करके। तो कौटिल्य का अर्थशास्त्र एक बहुत ही महत्वपूर्ण विधि ग्रंथ है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसको अगर आप आ, आ, इसके बाद इससे इसे पढ़ने से हिस्टोरियंस को काफी डिटेल में काफी सारी चीजें पता लगी, ना केवल अर्थव्यवस्था के बारे में, राजनीतिक व्यवस्था, सामाजिक व्यवस्था, बहुत कुछ बताया गया इस किताब में। क्लियर हो गया। इसके बाद बोल रहा है भास हो गए, शूद्रक हो गए, कालिदास हो गए। कालिदास के जो फेमस हमें दिखाई देती है बुक अभिज्ञान शकुंतलम, जो कि गुप्तास के टाइम पीरियड की है, क्योंकि बेसिकली कालिदास कौन थे, कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा सारे बच्चे कि कालिदास किसके कोर्ट के स्कॉलर थे, किसके दरबार के विद्वान थे। तो कालिदास जो है वो गुप्तास से रिलेटेड थे और नाइन ज्वेल में से एक हमें गुप्तास के रूलर के रूलर के नौ रत्नों में से एक दिखाई देते कालिदास। तो भास, शूद्रक, कालिदास, बाणभट्ट, ये सारे जो स्कॉलर्स हैं ना, इन्होंने भी अपनी रचनाएं की, ये सारे लौकिक साहित्य हैं, मतलब ये किसी धर्म की बात नहीं कर रहे हैं, इन्होंने जो रचनाएं करी हैं वो लौकिक साहित्य में आते हैं और इससे उस समय के जिस टाइम पीरियड से ये बिलोंग करते थे उस टाइम पीरियड के बारे में पता लगा, जैसे चाणक्य के उससे चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में पता लगा है, ठीक है, या फिर आ, विदेशी, अभी विदेशी पे हम जाएंगे थोड़ी देर में, भास, शूद्रक, कालिदास, ये जिस टाइम पीरियड से रिलेटेड थे, भले इन्होंने कोई रैंडम स्टोरी भी लिखी, लेकिन वो जिस काल के बारे में, जिस काल से संबंधित स्टोरी लिख रहे हैं उसके बारे में हमें काफी कुछ पता लगता है इनसे, हमें मतलब हिस्टोरियंस ने बहुत कुछ यहाँ से निकाला है और फिर आपको कंक्लूड करके बताया है। अब तमिल ग्रंथ, ये तो जो भी मैंने बात की है नॉर्थ की, और हमारे हम मैं ज़्यादातर ये देखती हूँ कि जो बच्चे हैं वो नॉर्थ पर ज़्यादा फोकस करते हैं जब भी आप हिस्ट्री पढ़ते हैं। नॉर्थ के साथ साथ साउथ का एक बहुत सुंदर हिस्ट्री है जिसका अब एग्जाम में वेटेज बढ़ रहा है, डे बाय डे इंपॉर्टेंस बढ़ रहा है, तो प्लीज़ आप उसे बिल्कुल भी निगलेक्ट नहीं करेंगे। तो जहां पर आप नॉर्थ में देख रहे हैं धार्मिक साहित्य में हमें ये सारे साहित्य दिखाई दे रहे हैं, लौकिक साहित्य की आपने बात करी, इसके पैरेलल दक्षिण में हमें तमिल साहित्य दिखाई दे रहा है जिसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट और सबसे फेमस है जिसे आप बोलते हैं संगम साहित्य। संगम कवियों का संगम सम्मेलन, जहां पर जो साहित्य लिखा गया उसको संगम साहित्य कहते हैं। जब हम संगम एज पर आएंगे, थर्ड सेंचुरी बीसी के बाद से हम जब डिस्कस करेंगे संगम एज के बारे में, first to third century AD के आसपास में, तो वहां पर हम डिटेल से जानेंगे। अभी के लिए फिलहाल इतना ध्यान रखिए। तो नॉर्थ में जो ये आपको धार्मिक ग्रंथ दिखाई दे रहे हैं, नॉर्थ के जो आपको लौकिक साहित्य दिखा रहे हैं, ये नॉर्थ की सोसाइटी, इकोनॉमी, पॉलिटिकल सिस्टम बता रहे हैं। दक्षिण का कहाँ से पता लगता है? तो दक्षिण में हमें मिलता है संगम साहित्य, राजाओं द्वारा संरक्षित विद्या केंद्रों में एकत्र होकर, बेसिकली पांडे जो किंग थे उनके द्वारा असेंबली कंडक्ट कराई गई थी और उस असेंबली में जितने कवि वगैरह थे उन्हें बुलाया गया था, थाउजेंड्स में थे, हजारों वर्षों ये सम्मेलन चला और फाइनली इसका जो रूप संकलित होकर आया उसे आप क्या बोलते हैं, संगम साहित्य कहते हैं, ठीक है। संगम ग्रंथ वैदिक ग्रंथों से भिन्न है। अगर मैं आ, एक तरह की बात करूं कैरेक्टर की या बहुत बात करूं मैं इनके बिहेवियर की, तो संगम लिटरेचर बहुत अलग है। वैदिक लिटरेचर बेसिकली धर्म की बात करते हैं, जितने भी वैदिक लिटरेचर थे। संगम साहित्य में धर्म की बात नहीं की गई। संगम साहित्य जो है वो एक इंडिविजुअल पर्सनैलिटी, जो आप बोलते हो नायक नायिका, आज भी आप साउथ की मूवीज देखते होंगे उस पर काफी ज्यादा इंपैक्ट दिखाई देता है। तो जो संगम साहित्य ना वो नायक नायिका, मतलब एक कोई हीरो होगा या हीरोइन उस पर बेस्ड होती है, उसकी स्टोरी होती है, ना कि धर्म से जुड़ी होती है। तो यह लौकिक प्रकृति के, ये इस लोक की बात करते हैं, वैदिक लिटरेचर परलोक की। तो इससे ये भी पता लगता है हिस्टोरियंस को कि भाई नॉर्थ में जो वैदिक टाइम पीरियड था या उसके बाद का, उसमें परलोक का कितना महत्व था। साउथ में कंपेरेटिवली इहलोक पर ज्यादा ध्यान दे रहे हैं। तो लौकिक प्रकृति के थे और इनका जो लिटरेचर था ना बहुत ही परिष्कृत था, बहुत ही क्लासिक लेवल का इनका लिटरेचर दिखाई देता है, ठीक है। इसके बाद इस यहाँ जो हम संगम लिटरेचर पढ़ते हैं इससे हमें काफी सारे दक्षिण के नगरों के बारे में पता लगता है, पोर्ट के बारे में पता लगता है, ये किस तरह से ट्रेड किया करते थे यवन्स के साथ में, वो हमें पता लगता है। तमिलनाडु जो है उसकी सामाजिक आर्थिक राजनीतिक व्यवस्था, उनके व्यापार वाणिज्य के बारे में पता लगता है। तो इन सारे लिटरेचर से आप उस टाइम पीरियड के सोसाइटी, इकोनॉमी, पॉलिटिकल सिस्टम, इनके बारे में जानकारी इकट्ठी कर पाते हैं। नेक्स्ट और मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये तो सारे के सारे जो लिटरेचर है ये इंडिया के हैं। रिलीजियस की बात करी, लौकिक की बात करी या दक्षिण भारत के साहित्य की बात करी। अब जो मैं यहाँ पर डिस्कस करने वाली हूँ बेसिकली ये क्या है, विदेशी विवरण। हमारा हमारे जो हिस्टोरियंस है ना उनके लिए ये साहित्य और ज्यादा और ज्यादा एक तरह से बोल बोल सकते हैं विश्वसनीय हो जाते हैं जब वो विदेशी स्रोतों से इनका कंपैरिजन करते हैं। विदेशी स्रोत से क्या मतलब है कि बहुत सारे फॉरेन ट्रैवलर्स जो है वन बाय वन इंडिया में आते रहे, अलग अलग रीजन की वजह से। कोई भारत में आया, किसी राजा के साथ में उसने अटैक किया था, फिर वो यहीं बस गया या रहा काफ़ी लंबे समय तक। कोई घूमने के पर्पज से आया, कोई धर्म की वजह से आया, और इन्होंने भारत में लंबे समय तक रहकर इसकी समाज, इसकी अर्थव्यवस्था के बारे में लिखा है अपने देश में। तो उन जो किताबें हैं ना विदेशी विवरण, उनको हमने कंपेरिजन किया, उनसे भी हमें काफी कुछ इन्फॉर्मेशन मिला है। तो यहाँ पे विदेशी विवरण की बात कर रहे हैं। विदेशी विवरणों को देशी साहित्य का अनुपूरक माना जा सकता है। अनुपूरक इसलिए क्योंकि भाई हमारे जो भी लिटरेचर है, जैसे आ, बोल सकते हैं अगर आप चंद्रगुप्त मौर्य, सॉरी अभी हमने डिस्कस किया था चाणक्य, ओके सॉरी, चाणक्य जो है, चाणक्य की अर्थशास्त्र, उसमें जो भी बातें लिखी गई हैं उसके पैरेलल हमें दिखाई देता है मेगस्थनीज आता है, इंडिका। तो आप कंपैरिजन कर सकते हैं, वो विदेशी विवरण है, ये देशी देसी साहित्य है। तो काफी कुछ जब आप कंपैरिजन करते हैं, ये भी उसी राजा की बात करें, ये भी उसी राजा की, ये भी काफी कुछ सोसाइटी, थोड़ा बहुत डिफरेंस आ सकता है, लेकिन जो कंक्लूजन है वहां से निकाल सकता है हिस्टोरियन। तो यहाँ पर यही बोल रहा है कि विदेशी विवरणों को देसी साहित्य का अनुपूरक माना जाता है। पर्यटक व भारतीय धर्म को अपनाकर अनेक यूनानी, रोमन, चीनी बहुत सारे यात्री भारत में आते रहे हैं एंशिएंट टाइम पीरियड से। सिकंदर की अगर मैं बात करूं, जब मैं आपको पढ़ाऊंगी महाजनपद के बारे में, तो महाजनपद में हम पढ़ते हैं मगध महाजनपद कि किस तरह से मगध महाजनपद जो है वन बाय वन मगध महाजनपद काफी फ्लोरिश्ड होता है और हम पढ़ते हैं कि किस तरह से जो मगध महाजनपद है यहाँ पर हमें one by one dynasty rule करते हुए दिखाई देती है। सबसे पहले हर्यंक, फिर शिशुनाग हो गया, फिर नंद हो गया, ये सारी डायनेस्टीज दिखाई देती है। ओके, अब इंटरेस्टिंग क्या है, ओके, तो ये सारी डायनेस्टीज जो हमें दिखाई देती हैं, नंद डायनेस्टी का लास्ट रूलर जब धनानंद रूल कर रहा था उस समय यहाँ पे सिकंदर ने इन्वेड किया था। अब इंटरेस्टिंग चीज क्या है कि जब सिकंदर इन्वेड करता है तो जो इंडियन हिस्टोरियंस हैं वो बहुत कुछ इसके बारे में नहीं बताते हैं। सिकंदर के इन्वेजन के बारे में कौन बताते हैं? जो यूनानी लोग हैं वो बताते हैं। तो यहाँ पर यही बोल रहा है कि सिकंदर के हमले की जानकारी हमें ज्यादातर यूनानी स्रोतों से मिली है और जब हमने यूनानी स्रोतों को पढ़ा तो वहां पर एक नाम का प्रयोग किया गया है जिसको बोला है सेंड्रोकोटस। ओके, और जब सेंड्रोकोटस नाम की भारतीय जो साहित्य है उससे तुलना की गई तो उसकी पहचान किससे की गई थी? चंद्रगुप्त मौर्य से की गई थी। आप समझ पा रहे हैं? तो जब सिकंदर ने इन्वेड किया, अटैक किया, यहाँ के काफी सारे क्षेत्रों को जीता, फिर वापस लौटा यहाँ से, हालांकि उसकी तो मृत्यु हो गई थी, लेकिन इस क्षेत्र पे यूनानी आकर बस चुके थे। तो यूनानी ना केवल सिकंदर के इन्वेजन के बारे में लिख रहे थे, बल्कि सिकंदर के इन्वेजन के कुछ समय बाद ही धनानंद को रिप्लेस करके कौन आ गया था? चंद्रगुप्त मौर्य आ गया था। उन्होंने चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में भी लिखा और उसको सेंड्रोकोटस बताया। तो हमारे लिए डेट्स में क्लैरिटी आ गई, क्योंकि यूनानियों को डेट्स का बहुत अच्छा, बहुत क्लैरिटी थी उनको, और जब हमें एग्जैक्टली पता लगा कि वो सेंड्रोकोटस हमारा चंद्रगुप्त मौर्य है, तो यहाँ से हमारे लिए डेट्स में और ज़्यादा क्लैरिटी आई, मतलब काफ़ी कुछ हमें इतिहास को लिखने में, समझने में मदद हुई। इसके अलावा मेगस्थनीज की इंडिका, मेगस्थनीज जो है जब वो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में रहा, उसने बुक लिखी एक इंडिका। इंडिका से हमें काफ़ी कुछ पता लगता है हमारे सामाजिक आर्थिक क्रियाकलापों के बारे में मौर्यन एम्पायर का। और एक और चीज़ है कि एग्जैक्ट हम इसको नहीं अपनाते थे, वर्ड टू वर्ड कभी मत ये सोचना, हिस्टोरियंस जो है नाप तौल के पैरेलल कंपैरिजन करके फिर निचोड़ निकालते थे, ठीक है। यूनानी भाषा में लिखी गई, अब देखो बहुत सारे और भी हमें इस तरह के विदेशी विवरण हैं, जैसे यूनानी भाषा में एक बुक लिखी गई है Periplus of the Erythraean Sea, ये इस टाइम पीरियड की है 88 टू 105 एडी की, ठीक है। और ये बताती है कि किस तरह से लाल सागर, फारस की खाड़ी और हिंद महासागर के बीच में व्यापार होता है। अगर आप थोड़ा सा देखो, मैंने पहले ही बोला था कि एटलस को अपने साथ रखें और वर्ल्ड मैप को अच्छे से ऑब्जर्व करते रहिए। तो ये अगर आप मैप देखेंगे, North America, South America, Europe, इधर अफ्रीका, ये एशिया पेनिनसुला, और सॉरी एशिया हो जाएगा। ये देखो ऐसा कुछ मैंने मैप बना दिया, यहाँ ध्यान रखो। ये इधर हो गया आपका क्या, Persian Gulf, Gulf of Persian, इधर आ जाएगा आपका रेड सी और ये पूरा है इंडियन ओशन, ठीक है। तो Periplus of the Erythraean Sea जो है वो बताती है किस तरह से ट्रेड हुआ करता था लाल सागर, फारस की खाड़ी और हिंद महासागर, इस वाले रीजन में किस तरह से ट्रेड हुआ करता था, इसके बारे में डिटेल से इंफॉर्मेशन लिखी गई है किसमें, Periplus of the Erythraean Sea में, ठीक है। तो उससे हमें काफी कुछ पता लगता है। अच्छा, वहां पे लिखा गया यानी एक्चुअल में कुछ ट्रेड तो होता होगा। इसके अलावा हमें दिखाई देता है टॉलेमी की बुक जो है जियोग्राफी, उससे हमें प्राचीन भूगोल के बारे में पता लगता है। वाणिज्य के लिए प्रचुर सामग्री मिलती है कि भाई किस तरह से व्यापार हुआ करता था। प्लिनी की नेचुरल हिस्टोरिका जो है फर्स्ट सेंचुरी एडी की है, जो बात करती है भारत और इटली। ये रहा हमारा, सॉरी, ये रहा हमारा इधर भारत, इधर यूरोप का इटली, तो इनके बीच का जो ट्रेड था उसके बारे में बताता है प्लिनी की नेचुरल हिस्टोरिका। और देखो ये चीज इसलिए अभी आपके काम आएगी आगे जब आप मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ेंगे, तो मॉडर्न हिस्ट्री में हम एडवेंट ऑफ यूरोपियंस देखते हैं और देखते हैं कि किस तरह से यूरोपियंस जो है वो अफ्रीका के इधर से घूमकर इंडिया में आते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि पहली बार यूरोपियन इंडिया से ट्रेड करने के लिए आएंगे। ये देखो एंशिएंट टाइम पीरियड में है ना, चाहे आप Periplus of the Erythraean Sea की बात करो या फिर प्लिनी की बात करो, ये सब जो है बता रहे कि already Red Sea, Persian Gulf, Europe, इन सबसे ट्रेड इंडिया का चल रहा था एंशिएंट टाइम पीरियड से। बस डिफरेंस क्या होता है कि मॉडर्न टाइम पीरियड में ये ट्रेड रूट ब्लॉक हो गया था, ठीक है। तो नया ट्रेड रूट जो है वो हमें दिखाई देता है जिसको आप सी रूट बोलते हैं। चीनी पर्यटक जो हमें दिखाई देते हैं, दो इंपॉर्टेंट चाइनीज ट्रेवलर फाहायान और ह्वेनसांग, दोनों बौद्ध बुद्धिज्म के फॉलोअर थे, क्योंकि आगे जब आप बुद्धिज्म के बारे में पढ़ता पढ़ेंगे तो आपको पता लगता है कि बौद्ध धर्म का कैसे प्रचार प्रसार हुआ था। चंद्र सॉरी अशोका ने श्रीलंका हो गया और साउथ ईस्ट एशिया में इसको फैलाया था। वहीं कनिष्क जो होगा वो सी सॉरी सिल्क रूट का प्रयोग करते हुए कहाँ पर आपका चाइना हो गया, नॉर्थ कोरिया, साउथ कोरिया, इस वाले रीजन में फैलाता है, ठीक है। तो काफी कुछ फैल चुका था वहां पे बौद्ध धर्म और वहां पर काफी लोग इसके जिज्ञासु थे। आज भी आप जाओ इन सारे स्टेट्स में, सॉरी इन सारी कंट्रीज में तो आपको दिखाई देता है बुद्धिज्म का प्रचार प्रसार, लेकिन बुद्धिज्म के भी अलग अलग सेक्ट हैं, हीनयान, महायान, वज्रयान। अब किस जगह पर किसका डोमिनेंस है ये थोड़ा सा हमें देखना पड़ेगा, जब मैं बुद्धिज्म पढ़ाऊंगी तब हम डिस्कस करेंगे। तो चीनी पर्यटक में हमें फाहायान और ह्वेनसांग दिखाई देते, दोनों बुद्धिज्म बुद्धिस्ट सॉरी दोनों चाइनीज ट्रैवलर थे, बौद्ध धर्म के फॉलोअर थे, इंडिया में काफी लंबे समय तक रहे थे। फाहायान की अगर मैं बात करूं, सबसे पहले हमें ये दिखाई देता है किसके टाइम पीरियड में, गुप्त काल में दिखाई देता है। गुप्त काल के सामाजिक, धार्मिक और आर्थिक स्थिति पर पता लगता है, जो भी इसने बुक लिखी थी धर्म से जुड़ा हुआ था, लेकिन फिर भी उस समय के बारे में लिख रहा है तो उस समय के बारे में समाज, आर्थिक, धार्मिक व्यवस्था बता रहा है। इसी तरह ह्वेनसांग जो थी वो हर्ष के समय में आया था, यानी पोस्ट गुप्ता या पुष्यभूति डायनेस्टी के टाइम पीरियड में, तो उसे हर्ष के टाइम पीरियड के बारे में जानकारी मिलती है, आप समझ पा रहे हैं। तो ये थे हमारे कुछ विदेशी विवरण, क्लियर हो गया। तो अभी हमने क्या टेस्ट क्या स्टडी करा, साहित्यिक साक्ष्य पढ़ा। साहित्यिक साक्ष्य में आपने डिस्कस करा सबसे पहले धार्मिक साक्ष्य। धार्मिक में आपने वैदिक पढ़ा, दो हमारे एपिक्स पढ़े, बुद्धिज्म, जैनिज्म पढ़ा, ठीक है। तो ये नॉर्थ की बात कर रहे थे। इसके पैरेलल साहित्यिक हमने साउथ का संगम देखा, ठीक है।
ये दोनों की प्रकृति अलग है, ये धार्मिक प्रकृति की, ये धार्मिक प्रकृति की नहीं थी। फिर हम साहित्यिक साक्ष्य में गए लौकिक पे, जो धर्म की बात कर ही नहीं रहे हैं, जिसमें आपने अलग अलग व्यक्तियों की, अलग अलग स्कॉलर्स की बुक देखी। फिर हम गए विदेशी विवरण पर। तो ये सारे लिटरेरी सोर्सेज थे जिसका यूज किया है हमारे हिस्ट्री को लिखने में हिस्टोरियंस ने आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस से पैरेलल कंपैरिजन करते हुए। तो आई होप ये सेशन आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, सारी चीजें समझ में आ गई होंगी। लास्ट में बुक में कंक्लूड करता है RS Sharma ऐतिहासिक दृष्टि, जैसा कि आपको मैंने बताया था जो हमारा चैप्टर था हिस्टोरियंस वाला, जहां पर हमने देखा था कि जो ब्रिटिश हिस्टोरियंस थे वो किस तरह से दावा कर रहे थे कि इंडियंस को तो डेट की समझ ही नहीं थी। लेकिन जैसे कि अभी आपने ये पूरे चैप्टर में पढ़ा, आपने देखा जगह जगह बताया गया है डेट्स की हमें इन्फॉर्मेशन थी, एग्जैक्ट हमारे हिस्टोरियंस ने काफ़ी कुछ बता रखा है, तो ये कहना पूरी तरह से गलत होगा। हाँ, क्लैरिटी जो है वो हमें विदेशी विवरणों से और ज़्यादा मिल गई चीज़ों को जानने में, समझने में। ओके, स्पेशली सिकंदर के इन्वेजन के बाद जो हमें एविडेंसेस मिले हैं। तो ये था हमारा आज का सेशन। यहाँ तक अगर आपको वीडियो हमारी अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारे सीरीज़ को फॉलो करिए और चैप्टर वाइज जो है चीज़ें हमारे साथ कवर करने की कोशिश करिए। बुक में भी यही चीज़ है पूरी की पूरी, लेकिन डिफरेंस क्या है वहाँ पर थोड़ा सा चीज़ों को एक सिस्टमेटिक वे में एक होता है ना कि यहाँ पे आपको थोड़ी सी क्लैरिटी हो जाएगी। बुक में पढ़ने पे ऐसा लग रहा है कि पढ़ ले रहे हैं फिर भूल जा रहे हैं, पढ़ ले रहे हैं फिर भूल जा रहे हैं, ऐसा नहीं होगा। तो आपको बस बुक से एक बार रीडिंग लगानी है, बाकी जितना क्लास में कराए इसको अच्छे से रिवाइज करें, दो बार तीन बार रिवाइज करें, चीज़ें वन बाय वन आपके समझ में आ जाएंगी। तो टोटल अभी तक हमने तीन चैप्टर हमारे कर लिए हैं। अगला जो चैप्टर है वो तो बहुत सुंदर चैप्टर है, बिल्कुल सिंपल चैप्टर है। वो इंडिया का ज्योग्राफी के बारे में बता रहा है कि एंशिएंट टाइम पीरियड में इंडियन ज्योग्राफी कैसी थी, बाउंड्रीज कैसी थी, कौन कौन से ऐसे पर्टिकुलर रीजन थे जहाँ पर रिवर्स जो है वो बाउंड्री ड्रॉ कर रही हैं, ये सारी चीज़ें बताई गई है। तो वो बहुत छोटा सा मतलब चैप्टर तो बड़ा है, पाँच छः पेजेस का है, लेकिन अगर आप उसको कंक्लूड करेंगे तो बहुत छोटा सा चैप्टर है और बहुत सुंदर चैप्टर है, ठीक है। तो कल के सेशन में हम उसे डिस्कस करेंगे। बस ये चार पांच चैप्टर ऐसे हैं, एक दो चैप्टर और बचेंगे जिसमें थोड़ी सी बैकग्राउंड की बात कर रहे हैं। फिर हम डायरेक्ट स्टार्ट करेंगे हमारा स्टोन एज। और ज़्यादातर बच्चे जो है वो जब भी RS Sharma पढ़ते हैं इन छह चैप्टर्स को बाहर, इसको छोड़ो, डायरेक्ट स्टार्ट करो स्टोन एज से। जरूरी है ये आपके बेसिक्स के लिए, बैकग्राउंड के लिए बहुत जरूरी है, ठीक है। तो इन्हें अच्छे से आप रिवाइज करते रहिए। तो चलिए फिर आज के सेशन को यहीं रोकते हैं, मिलते हैं नए सेशन में कुछ इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए, रिवीजन करते रहिए। Thank you.